कैसे हैं सब लोग? ठीक ठाक? होली मना ली? लग नहीं रहा। आप में से कुछ ज़्यादा लाल पीला लग नहीं रहा मुझे, सब साफ सुथरे लग रहे हैं। नहीं तो हमारे टाइम में तो होली का रंग उतारने में दो दो तीन तीन दिन लग जाते थे। या रंग आजकल अच्छे हो गए हैं। रवि भैया, आपने खेली वैसी होली जिसमें रंग उतार छुटाने में नहा लो तो भी रंग छूटता नहीं था, चार पांच दिन तक हाथों पे रहता था, साइड कहीं ना कहीं लगा रहता था रंग। आज तो फिर बच्चे अच्छी साफ होली खेलते हैं। ओके, तो होली का त्यौहार खत्म हो गया। अब हम लोगों ने आज अपनी, देखो सैटरडे की क्लास थोड़ी मेरी तबीयत ढीली थी इसलिए ऑफ कर दी, तबीयत भी ढीली थी और थोड़ा त्यौहार का टाइम आ गया था, तो मुझे था कि कहीं बच्चे लोग अपने घर चले ना गए हो, कम हो गए हो बच्चे, थोड़ी तबीयत भी ऐसी थी, मैंने कोई भी क्लास नहीं ली थी उस दिन। तो आज हम लोग परफॉर्मेंस कर रहे थे, अगर ध्यान हो तो परफॉर्मेंस की चार स्लाइड थी, मैंने दो करा दी थी लास्ट थर्सडे को। परफॉर्मेंस क्या है, by whom it should be performed, what is the difference between succession and assignment, what is joint promise. फिर बात हुआ था time and place of performance, reciprocal performance, उसके बाद टाइम ऑफ परफॉर्मेंस, असेंस होगा तो क्या होगा, असेंस नहीं होगा तो क्या होगा। फिर बात हुआ था इम्पॉसिबल इवेंट्स क्या होते हैं, और लास्ट जो किया था वो था अप्रोप्रिएशन ऑफ पेमेंट, सेक्शन 59, 60, 61। यहां तक हो गया था लास्ट क्लास में। आज हम, हम लोगों ने देखिए बेसिकली आज जो पढ़ना है वो पढ़ना है कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं किए जाते, और लास्ट टॉपिक जो इसमें पढ़ना है वो है डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। ये पेज, ये स्लाइड एक ही बची है इस चैप्टर की, ये स्लाइड करा के परफॉर्मेंस का चैप्टर फिनिश हो जाएगा। उसके बाद एक स्लाइड और है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो मॉड्यूल में गिवन है, remedies for breach of contract, उसका ये पूरी स्लाइड है। तो एक स्लाइड परफॉर्मेंस की हो गई और एक स्लाइड ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की हो गई, दो स्लाइड्स। फिर हम मूव कर जाएंगे इंडेमनिटी वाले पोर्शन की तरफ। इंडेमनिटी और गारंटी से एक नया कॉन्ट्रैक्ट की तरफ मूव कर जाएंगे जो पिछले बार नहीं था सिलेबस में। इंडेमनिटी की आज मैं एक स्लाइड करवाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में जब हम मिलेंगे तो फिर मैं इंडेमनिटी को आगे बढ़ाऊंगा। इंडेमनिटी के टोटल दो स्लाइड्स ही हैं, एक आज करा जाऊंगा, ठीक है। आज हो गया थर्सडे, सॉरी ट्यूसडे। आज मैं इंडेमनिटी अगर शुरू कर देता हूं तो मेरा डाउट थर्सडे को मैं इंडेमनिटी खत्म कर दूंगा और बेलमेंट शुरू कर दूंगा। फिर सैटरडे को मैं बेलमेंट खत्म करके एजेंसी शुरू कर दूंगा। बट सैटरडे को क्योंकि एजेंसी खत्म नहीं होगा तो I am planning, अगर मुझे मैनेजमेंट अलाउ करती है तो मैं ये जो एक बजे की क्लास ले रहा हूं सिर्फ अगली दो क्लासेस थर्सडे और सैटरडे बारह से तीन ले लूं। इससे क्या होगा कि सैटरडे को हमारा एजेंसी तक सारा कंप्लीट हो जाएगा, हम कॉन्ट्रैक्ट को इसी वीक खत्म कर देंगे रिवाइज करके। आज का क्या स्केड्यूल है? आज इसके बाद क्लास है दोनों है। कौन कौन सी है? वाह वाह, तो आज तो बढ़िया रहेगा। हाँ बहुत बढ़िया रहता है। अच्छा सच बताओ, जैसे तुम एक बजे आते हो, एक से सवा एक बजे से शुरू करा, तीन बजे मैं छोड़ता हूँ, साढ़े तीन से साढ़े पाँच, साढ़े पाँच बजे ऐसा नहीं फील होता बस यार अब हो गया, एक बजे का आया हुआ हूँ यार, अब एक बजे यहाँ क्लास है तो कहीं तो बेचारे बारह बजे के घर से निकले पड़े हैं, सवा बारह साढ़े बारह निकले पड़े हैं, मतलब वो पाँच बजे होता होगा बस यार, और साढ़े सात बजे तक ऐसी फीलिंग आती है आज तो बहुत हो गया भाई, बड़ा बुरा हाल हो गया, ऐसी फीलिंग आती है या नहीं यार? सर we इंजॉय बहुत आती है। और चलो आज तो साढ़े पाँच से साढ़े सात में मैथ्स है तो चलो फिर भी ध्यान कम रहेगा, लगा रहेगा मैथ्स में। अगर भगवान ना करे कोई थ्योरी की क्लास होती जैसे इको या लॉ, तो, तो साढ़े पाँच से साढ़े सात में तुम ऐसे तो नहीं हो रहे होते बस भाई छोड़ दे, बस सर या मैडम, रिस्पेक्टेड सर मैडम छोड़ दो, बस बहुत हो गया। हाँ जी, तो बेटा पढ़ने में थोड़ा सा तो मेहनत लगती है यार। हाँ जी, बट ना आपको अपने आप को ये बार बार बोलना पड़ता है कि कोई नहीं, करना तो पड़ेगा। अपने आप को बस मोटिवेट रखा करो कि करना तो पड़ेगा, तभी होगा। तो चलो शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज का पहला सेक्शन 57, ध्यान से सुनेंगे। 57 रेसिप्रोकल प्रॉमिस। सर ये तो हो गया आपका रेसिप्रोकल प्रॉमिस। रेसिप्रोकल प्रॉमिस के दो पोर्शन बचे थे, सीरियल ऑर्डर में चल रहे थे। रेसिप्रोकल प्रॉमिस में उस दिन 50, 51, 52, 53, 54, 55 तक हुआ था, 54 या 55 तक, 56, 57 फिर वो था इम्पॉसिबल वाला, 58, 59 के बाद वो जो सीरीज थी अप्रोप्रिएशन ऑफ पेमेंट वाली थी, बीच में ये दो सेक्शन रह गए थे 57 और 58। तो पहले 57 की बात करते हैं, सब लोग बोर्ड पे देखेंगे। Can we now proceed? 57, reciprocal promise to do certain things that are legal and also some other things that are. अब आप कोई ऐसा रेसिप्रोकल प्रॉमिस इमेजिन करो जहां पे लीगल भी है एंड इलीगल भी है। क्या तुम मुझसे क्लासेस लोगे टेन थाउजेंड रुपीज में? जवाब दो। Yes sir, I want my fees in cash. Okay, अब इस प्रॉमिस में मुझे बताओ, इस रेसिप्रोकल प्रॉमिस में कुछ भी इलीगल है या लीगल है? ये तो पूरा लीगल है। अब एक और लेने प्लस यार बेटा एक काम करना, मेरे लिए कश्मीर से जो लोग आ रहे हैं थोड़ी सी अफीम लेके आना, पच्चीस हजार दे दूंगा मैं अफीम के लिए। अब मैंने आपके साथ एक प्रॉमिस और किया, एक प्रॉमिस जो पिछले वाला था वो लीगल था और ये वाला प्रॉमिस इलीगल। हमारे बीच में दो प्रॉमिसेस के सेट हो गए। कहने से two set of reciprocal promise. First set क्या था? टीचिंग वाला, और दूसरा सेट क्या था?
अफीम वाला। लैंग्वेज क्या कहते हैं 57 की, जरा पढ़ना। The first set of promise is a first set कौन सा था? टीचिंग वाला, and the other set is a, अब ये तो अफीम थी, क्या मैं बोल सकता हूं अफीम वॉइड भी है एज वेल एज इलीगल भी। तो अगर रेसिप्रोकल प्रॉमिस में दो सेट है, सेट का मतलब दो अलग-अलग प्रॉमिस होने चाहिए, एक पूरा बिल्कुल सही होना चाहिए और एक पूरा बिल्कुल गलत होना चाहिए। तो फर्स्ट सेट वैलिड होगा, दूसरा सेट वॉइड या इलीगल होगा। क्या बात क्लियर? सेट का मतलब समझ आया? मेरा डाउट अब देखना जरा, सेट का एग्जाम्पल था ये, अब दूसरा एग्जाम्पल दे दो, ये सेट का नहीं है। एग्जाम्पल सुनना बेटा, मैं तुम्हें टीचिंग दूंगा, पढ़ाऊंगा, तुम मेरे लिए अफीम ले आना। या दो सेट ऑफ रेसिप्रोकल प्रॉमिस है या एक ही रेसिप्रोकल प्रॉमिस? ये एक ही सेट है जिसमें मैं पढ़ा रहा हूं, तुम मुझे अफीम दे रहे हो, ये एक ही सेट है। क्या मैं बोल सकता हूं ये तो पूरे का पूरा इलीगल है? ये तो पूरे का पूरा ही क्या है? ये 57 में नहीं आ रहा, 57 में दो अलग-अलग सेट आएंगे, एक सेट लीगल और एक सेट इलीगल। क्या बात क्लियर? 57 over 58, alternative promise, one branch illegal and one branch legal. अब की बार ऑल्टरनेटिव है, और पिछला एंड था, ये और है, ऑल्टरनेटिव। सेक्शन 58 एग्जाम्पल, बेटा मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, आई रिपीट, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, तुमने 20,000 कैश देना हो कैश दे देना, और अफीम देनी हो 20,000 की अफीम दे देना। अब आप बताओ, टीचिंग मैं दे रहा हूं, बदले में मुझे क्या मिल रहा है? फीस देनी है फीस दे देना, अफीम देनी है अफीम दे देना, जवाब देना। यहां पे क्या दो सेट है या सेट तो एक ही है पूरा? एक ही सेट में मुझे क्या मिल रहा है कोई बताएगा? कैश। अब मैं क्वेश्चन पूछता हूं, कैश एंड अफीम या कैश और अफीम? 57 मत लगाना, कौन सा लगाना बताओ, क्या बोलोगे? अगर कैश ले लिया तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा और अगर तो पूरा वॉइड होगा। अब आप यहां पे बताओ, क्या यहां पे अगर वर्ड आ रहा है? अगर, क्योंकि और है। अब मुझे नहीं पता ना कि बंदा कैश लेगा या अफीम लेगा। अगर वो कैश वाला काम करेगा तो वैलिड होगा और अगर वो अफीम वाला काम करेगा तो वॉइड होगा। पढ़िएगा यहां पे, in case of alternative promise, alternative का इंग्लिश में मतलब होता है बदले में एक, या तो कैश ले लो या तो अफीम ले लो। In case of alternative promise, one branch is legal, another is comma, legal branch alone can be enforced. मतलब लीगल ब्रांच ही वैलिड होगी, उसी को एनफोर्स कर सकते हो, उसी के लिए आप लोग कोर्ट में जा सकते हो। अब आप मेरी तरफ देख के वाइंड अप करना मेरे लिए, कब 57 लगाना है कब 58। अगर एक तरफ से मैं जो दे रहा हूं और मुझे बदले में आप लीगल भी दे सकते हो और इलीगल भी, चॉइस आपके पास है, आप मुझे लीगल भी दे सकते हो और तो ये 58 का है। क्या बात क्लियर? और 57 का है, 57 में दो अलग-अलग पोर्शन है, एक पूरा लीगल है एक पूरा इलीगल है। क्या बात क्लियर? दैट्स ऑल। 57 58 खत्म करते हैं। अब हमारे सामने क्या आया बताओ?
रवि, मेरे को ना एक दो बच्चों की कंप्लेंट आया, व्हाट्सएप पे मैसेज आया, सर आप दिखते नहीं हो, इसका क्या इलाज करूं? रवि अगर मैं बैठ के पढ़ाऊंगा तुम बताना मेरी एनर्जी लेवल बढ़ जाएगी कम हो जाएगी? कम हो जाएगी। बताओ क्या करें? अच्छा मैं एक जगह पे खड़ा रहूंगा तो वो ह्यूमन पॉसिबल नहीं है, हम लोगों को आदत होती है ना घूम घूम के चलना, उसका कोई इलाज बताओ तुम। बेचारे बच्चे कहते हैं सर आप दिखते ही नहीं हो क्लास में, आपके एक्सप्रेशंस पता ही नहीं लगते, आवाज से बस सुनते ही हम आपकी, आप पूरा दिन पूरा टाइम कैमरे से ऑफ ही रहते हो। मेरा डाउट, इसका कोई इलाज है रवि आपके पास? नहीं है इलाज, चलो छोड़ो भैया, कोई इलाज नहीं है ऑनलाइन वालों। मैं कोशिश करूंगा कि मैं कैमरे की रेंज कहां तक है रवि, इस, इस लाइन तक है? अच्छा ग्रीन पर्दे तक, तो कोशिश करनी है कि यहीं घूमता रहूं। कैसा लग रहा है अभी? ठीक है, यहां पे मैं कैमरे के रडार में हूं, ये ग्रीन पर्दा रडार है पूरा, है ना? हाँ जी, मेरा doubt, okay. Contract which need not be performed, वो कॉन्ट्रैक्ट जिन्हें परफॉर्म नहीं करना, मेरा doubt section 62, effect of novation, rescission and alteration, तीन वर्ड सीखो, novation, rescission, alteration. Novation, novation का मतलब पुराना कॉन्ट्रैक्ट फाड़ के नया कॉन्ट्रैक्ट बनाओ। Repeat, novation means substituting a new contract for the old contract. Clear? Novation, novation का पहला एग्जांपल, मेरा डाउट, पहला एग्जांपल, ए ने बी के 1 लाख देने हैं और बी ने सी के 1 लाख देना है। ध्यान से, कितने कॉन्ट्रैक्ट दिख रहे हैं बोर्ड पे? ए ने बी का 1 लाख देना है, बी ने सी का 1 लाख देना है, दोनों कॉन्ट्रैक्ट फाड़ दो, ए सीधा सी को 1 लाख दे देगा। ए और बी का कॉन्ट्रैक्ट भी फाड़ दो, बी और सी का कॉन्ट्रैक्ट भी फाड़ दो, एक नया कॉन्ट्रैक्ट बनवाओ, किसके बीच में? ए और सी के बीच में। दो कॉन्ट्रैक्ट फाड़ दिए, नया बनाया, दिस इज नोवेशन। क्या मेरा पहला एग्जांपल क्लियर? यहां पे पार्टीज चेंज हो रही हैं, बताओ क्यों? पिछले कॉन्ट्रैक्ट में तीन पार्टीज थी, ए बी और, और नए कॉन्ट्रैक्ट में दो ही हैं, ए और सी। तो novation is between same parties और डिफरेंट पार्टीज? Different parties. अब सेकंड एग्जांपल, एग्जांपल 2, मैंने तुम्हारे 1 लाख देने हैं, मैंने इसके लिए तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट लिख के दिया, 2 साल पुराना हो गया कॉन्ट्रैक्ट, क्लियर? तुमने कहा Ashmeet Sir ये कागज फट रहा है, क्या इसकी जगह पे नया कागज बना ले? मैंने कहा ठीक है नया कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। हमने पुराना फाड़ दिया ए और बी ने और उसकी जगह पे नया बना लिया। सब बच्चे बताओ यहाँ पार्टीज चेंज हुई या पार्टीज तो वही है, लेकिन पुराना कॉन्ट्रैक्ट फाड़ के नया बना लिया। क्या बात क्लियर है? जब भी पुराना कॉन्ट्रैक्ट खत्म करके नया कॉन्ट्रैक्ट बनाएंगे वो नोवेशन होगा। इसमें हेडिंग से मैच करके बताओ, हेडिंग कहती है contract need not be perform. कौन सा कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं करना, पुराने वाला जो फाड़ दिया या नया वाला? पुराने वाला, बिल्कुल ठीक बोला आपने। क्या बात क्लियर है? नोवेशन। अब मैं एक लाइन और पूछता हूं, जवाब देना। Novation should be between same parties और it can be between different parties? It can be between, it can be between same parties as well as different parties.
नोवेशन क्लियर है, हेडिंग नोवेशन की लैंग्वेज पढ़ो। पार्टीज में make a new contract in place of, therefore old contract need not be performed. Novation can be between. Novation समझ आया? सेकंड हेडिंग पे चलिए, रेसिशन। रेसिशन में क्या होता है? पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर देती है। रेसिशन बेस्ट याद आता है मुझे चैप्टर फाइव फ्री कंसेंट की क्लास में। सब बच्चे बताओ, अगर तुम्हें मैंने सामान फ्रॉड करके बेचा हो तो तुम कोर्ट में जाके क्या बोलोगे? तुम्हें ये सामान चाहिए या कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है? मैंने तुम्हें झूठ बोल के सामान बेचा, तुम कॉन्ट्रैक्ट रिसेंड करना चाहोगे। रिसेंड माने कैंसिल, रिसेंड का मतलब कैंसिल होता है। क्या बात क्लियर है? अच्छा, अगर कॉन्ट्रैक्ट को तुमने कैंसिल कर दिया तो परफॉर्म करना है या नहीं करना? अच्छा, रिसेशन कोर्ट करवाएगा अगर फ्रॉड का केस है। अच्छा, रिसेशन म्यूचुअल भी हो सकता है, सोचना। तुमने वैभव सर को बोला सर ट्वेंटी थाउजेंड ले लो हमें पढ़ा दो, उन्होंने कहा ठीक है। अगले दिन तुम आए, सर मेरे को नहीं पढ़ना, उन्होंने भी बोला हाँ ठीक है मुझे भी नहीं पढ़ाना। जवाब देना, म्यूचुअली क्या तुम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट को रिसेंड कर दिया? रिसेंड माने कैंसिल कर। जब रिसेंड ही कर दिया तो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करना है या नहीं करना? बिल्कुल नहीं करना। पढ़िएगा, when the parties to contract agree to the contract in case of rescission only is cancelled and no new contract comes to exist in its place. क्या बात समझ आई ये लाइन? एक ही कॉन्ट्रैक्ट होता है और वो कैंसिल हो जाता है, उसकी जगह पे कोई नया कॉन्ट्रैक्ट नहीं आता नोवेशन की तरह यहां पे। क्या बात क्लियर? एक बेचारा कॉन्ट्रैक्ट वो भी कैंसिल हो गया। Is it okay? Heading से मैच कर रहे, जब कैंसिल कर दिया तो परफॉर्म करने की कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट हेडिंग, अलर्ट, पीछे वाले भाई साहब अलर्ट। मेरा डाउट, ऑल्टरेशन ना, व्हाट इज ऑल्टरेशन? एक ही कॉन्ट्रैक्ट है, वही पार्टीज हैं और वो कॉन्ट्रैक्ट में कुछ चेंजेस कर रही हैं। मैं बैंक से दस लाख का लोन छह परसेंट ब्याज पे लाया, दो पार्टीज, मैं और बैंक, लोन है दस लाख का, छह परसेंट का ब्याज रेट है। कल मैंने बैंक को बोला बैंक के लोन का अमाउंट दस से बारह कर दोगे? बैंक कहता दो लाख का एक्स्ट्रा लोन चाहिए। मैंने कहा हाँ। कहता आओ एक और कॉन्ट्रैक्ट बना लेते हैं। सब बच्चे बताओ, अगर दस लाख वाला कॉन्ट्रैक्ट फाड़ के नया वाला बनाया बारह लाख वाला, तो ये क्या है? नोवेशन। बिल्कुल ठीक। सेकेंड एग्जाम्पल, दस लाख वाला रहने दो, दो लाख का एक और बना लो, ऐसा भी हो सकता है, एक दस का और एक दो का। बोलो ये बात क्लियर है? तीसरा एग्जाम्पल, क्या ऐसा हो सकता है दस लाख वाले में ही कटिंग करके बारह कर दे उसको? दस लाख की जगह कटिंग करके क्या कर दो, दोनों पार्टी साइन कर दे। व्हाट इज ऑल्टरेशन? नया बनाना या एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट में चेंजेस करना?
पार्टीज अलग होंगी या पार्टी सेम रहेंगी? कॉन्ट्रैक्ट अलग होगा या कॉन्ट्रैक्ट सेम रहेगा? एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट में पार्टीज या तो अमाउंट छेड़ रही हैं या तो रेट ऑफ इंटरेस्ट छेड़ रही हैं या टाइम पीरियड छेड़ रही है। That will be called as alteration. क्या मेरे बच्चों जवाब देना, ऑल्ट्रेशन में पार्टीज हमेशा, कॉन्ट्रैक्ट हमेशा। अच्छा अब एक बात बताओ, इसमें कौन सा कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं होगा ऑल्ट्रेशन में? क्या मैं बोल सकता हूँ कॉन्ट्रैक्ट तो एक ही रहेगा, पुरानी टर्म्स परफॉर्म नहीं होंगी, कौन से वाले टर्म्स परफॉर्म होंगी? न्यू वाली। पढ़िए मेरे लिए alteration. When parties to contract agree to alterate the original contract is, बड़ी अजीब सी लैंग्वेज बोल दी, आगे तो पढ़ो। With the result that it need not be, आगे पढ़ो, the distinction between novation and alteration is very slender, छोटा सा। किनके बीच में डिफरेंस बहुत छोटा सा है? क्यों से छोटा सा है बताओ? 10 का 12 करते हैं, पुराने कॉन्ट्रैक्ट में चेंज कर लो, वो ऑल्ट्रेशन है। 10 की जगह 12 वाला नया कॉन्ट्रैक्ट बना लो, नोवेशन। डिफरेंस तो बहुत छोटा सा है दोनों। क्या बात क्लियर है? मेरा डाउट तो आपके साथ सेक्शन 62 खत्म हो गया। एक बार फिर से पुराना फाड़ के नया बनाया, कैंसिल ही कर दिया, और अगर पुराने में थोड़ी से बदलाव कर दिए, ऑल्ट्रेशन। बोलो बच्चे क्या बात क्लियर? कौन सा सेक्शन खत्म? आवाज नहीं आई? 62। क्या बात क्लियर? सब बच्चे अलर्ट है मेरे बच्चों, यहां तक बताओ 62 तक क्लियर है। अब चलो 63 पे। Promisee may waive or remit or extend time to the performance of or may accept instead of it any satisfaction which he thinks fit. चार बातें हैं यहां, चार बातें, चारों के बीच में और है, जल्दी मत पढ़ना, स्लो स्लो पढ़ना। 63 पहली बात, प्रोमिसी मे वेव और रेमिट। वेव और रेमिट पे मारते हैं ब्रेक। बच्चे वेव और रेमिट का मतलब माफ करना। मेरा डर, तुमने वैभव सर से क्लासेस ले ली, उन्होंने कहा 30,000 फीस है, तुमने उनसे क्लासेस ले ली, जब फीस देने की बारी आई तुमने कहा सर मैं 1 रुपया भी नहीं दे पाऊंगा। वैभव सर ने कहा जा मैं तेरे पूरे पैसे रेमिट या माफ करता हूं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, तूने पढ़ लिया, मैं तेरे से कोई फीस नहीं ले रहा। मेरा डाउट, उन्होंने तुम्हारी परफॉर्मेंस को क्या कर दिया? वेव ऑफ या रेमिट कर दिया। उन्होंने सेकंड ऑप्शन तुम्हें दिया, तुमने कहा सर मैं पूरी फीस तो दे नहीं पाऊंगा लेकिन मैं आधी दे दूंगा। तुमने आधी फीस दी, उन्होंने कहा चल 50% तेरे को वेवर दे दिया, तेरी 50% फीस रेमिट कर दी। मेरा डाउट, अगर उन्होंने पूरी फीस छोड़ दी वो भी चलेगा, आधी फीस छोड़ दी वो भी चलेगा। बोलो जी क्या बात क्लियर है? उस केस में किस, उन्होंने अपना काम आधा किया या उन्होंने तो अपना काम पूरा किया? जब तुम्हारी परफॉर्मेंस की बारी आई तो तुमने पूरा परफॉर्म किया या आधा परफॉर्म किया? हो सकता है आधा कराओ, हो सकता है कुछ भी ना करो। तुमने अगर कोई फीस नहीं दी, कमन फास्ट, तो तुम्हारा पूरा परफॉर्मेंस क्या हो गया? तुम्हें परफॉर्म करने की जरूरत है या तुम्हारी परफॉर्मेंस माफ हो गई? तो हेडिंग से मैच करो, contract need not be perform, पूरा परफॉर्म नहीं होगा या प्रॉमिस की परफॉर्मेंस वेव हो गई? मैंने तो अपना काम पूरा कर दिया, तुमने नहीं करा। क्या बात समझ आया? मेरा डाउट वेव और रेमिट समझ आया? पूरा भी कर सकते हैं और पार्शियल भी कर, आधा मैं नहीं बोलूंगा, आधा बोला ना लोग कहेंगे 50% ही हो सकता है, क्या पता 10% डिस्काउंट दे सिर्फ, तो 10% डिस्काउंट को पार्शियल वेवर बोलेंगे ना, फुल वेवर थोड़ी ना है। वेवर या रेमिट कुछ भी बोलो। क्या बात क्लियर? मेरा डाउट वेवर रेमिट से आगे बढ़ती है, एक्सटेंड टाइम ऑफ परफॉर्मेंस। अब इसका क्या मतलब एक्सटेंड टाइम ऑफ परफॉर्मेंस? तुम्हें परफॉर्म करनी थी, अपनी फीस देनी थी 3 महीने में, तुमने 3 महीने में फीस नहीं दी। वैभव सर को बोला सर मैं नहीं दे पाऊंगा 3 महीने में फीस। वैभव सर ने कहा चल तू एक काम कर, 1 साल बाद दे दियो। अब इस केस में 3 महीने के अंदर परफॉर्मेंस मिली या परफॉर्मेंस माफ हो गई और उसका पैसे माफ हो गए या टाइम बढ़ा दिया? परफॉर्म होगा लेकिन टाइम के अंदर होगा, ड्यू टाइम के अंदर या आफ्टर the due time? उन्होंने टाइम बढ़ा दिया। तो हम ये बोलेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट कभी परफॉर्म नहीं करोगे या लेट परफॉर्म होगा? लेट परफॉर्म होगा। क्या बात क्लियर? लेट परफॉर्मेंस समझ आया? अगला वर्ड, और, और may accept instead of it any satisfaction which he thinks fit. तुमने वैभव सर से 30,000 में क्लास ली और उन्हें फीस देने की जब बारी आई तुमने कहा सर मैं पैसे नहीं दे पाऊंगा। वैभव सर ने कहा बेटा फिर क्या करेगा बोल? कहता सर मैं पैसे नहीं दे पाऊंगा, मेरे पास एक स्कूटी है वो 25-30 हजार की है, वो मैं आपको दे देता हूँ। वैभव सर बोले नहीं नहीं बेटा, कह रहे नहीं सर प्लीज सर मैं फ्री में नहीं पढ़ूंगा सर, मेरी स्कूटी ले लो आप। मेरा डॉट वैभव सर बोले चल तू कैश देने की बजाय स्कूटी दे दे। लाइन पढ़ना, स्कूटी पे लाइन सूट करती है। और may accept instead of it, it क्या है यहां पे? It money, any satisfaction which he का वर्ड किसके लिए आ रहा है यहां पे? वैभव सर के लिए, विच ही थिंक्स फिट। तो इस केस में तुम्हें कैश वाला जो ऑब्लिगेशन था वो तुम परफॉर्म कर रहे हो या कैश वाला ऑब्लिगेशन परफॉर्म नहीं कर रहे? उसकी जगह तुम कोई काइंड में कोई चीज दे रहे हो, तुम्हारी मर्जी चलेगी काइंड में या तुम्हें सामने वाले से परमिशन लेनी पड़ेगी? परमिशन लेनी पड़ेगी। क्या मेरी बात समझ आया? तो इसमें 4 पॉइंट्स बनेंगे, पूरा माफ कर दिया, कुछ पार्ट माफ कर दिया, या टाइम बढ़ा दिया, या फिर जो देना था वो नहीं दिया उसकी जगह कुछ और दे दिया। क्या चारों वर्ड समझ आ गए? आवाज नहीं आई? क्या बात है। हाँ जी हाँ जी, मेरा डाउट, ये सेक्शन कौन सा था? 63। बोलो जी क्लियर? 64, 65 आपके बड़े प्यारे सेक्शन। अब हम दो सेक्शनों पे जा रहे हैं, 64 और 65। ध्यान से सुनना, बस सिर्फ एक डिफरेंस दिखा रहा हूं आपको, अगर आप ध्यान से देखो 64 और 65 में, ये देखो मैंने वर्ड अंडरलाइन किया, वॉइड एग्रीमेंट और वॉइड कॉन्ट्रैक्ट।
और यहां मैंने वर्ड अंडरलाइन किया वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। बस ये फर्क है, बाकी दोनों सेक्शन सेम है। बहुत बच्चे गलती करते हैं, जहां 64 लिखना है वहां 65 लिखाते हैं, जहां 65 लिखना है वहां 64 लिखाते हैं। दोनों में डिफरेंस देख लो, दोनों एक ही बात कर रहे हैं। सब बच्चे बताओ, मैं बोर्ड पे एग्जांपल बोलता हूं, तीन एग्जांपल है, void agreement, void contract, voidable contract. पहले किसका दो? वॉइड एग्रीमेंट। सब बच्चे बताओ, agreement with a minor is, agreement with a minor is void. क्या बात क्लियर है? मेरा डाउट, सब बच्चे बताओ, bilateral mistake is, bilateral mistake is void agreement. क्या बात क्लियर? अब मैं आपसे बायलैटरल मिस्टेक का एग्जांपल बोलता हूं। मेरा डाउट, तुमने जाके हलवाई को बोला, हलवाई भैया ये एक किलो पैक कर दो, क्लियर, ये एक किलो पैक कर दो। तुम्हें लगा क्या, क्या नाम है, मिस्टेक दोनों की होनी चाहिए। एग्जाम्पल क्या था मैंने दिया था इसमें, याद है किसी को? दोनों की गलती है, उसकी नहीं, तुम्हारी दोनों की इकट्ठे गलती है। हाँ क्या बात है, याद है एग्जाम्पल। हाँ मेरा डाउट, मेरा डाउट क्लास, हलवाई का छोटू जो था, छोटू, हमने उस छोटू को बोला ये एक किलो पैक कर दे। हम सोच रहे हैं वो गुलाब जामुन है, वो थे लड्डू। हमने कहा ये एक किलो पैक कर दे। कहता कहाँ चाहिए भैया आपको? हमने कहा ये वाला गुलाब जामुन, वो था लड्डू, हम उसे गुलाब जामुन बोल रहे थे। हमने कहा ये वाला गुलाब जामुन, कहता अच्छा ये वाला गुलाब जामुन चाहिए, दे देते हैं। उसको भी नहीं पता वो लड्डू है। गलती कौन कर रहे हैं? एग्रीमेंट वैलिड या वॉइड? मैं घर लेके गया, घर पे जब गालियां पड़ी मैं वापस आया हलवाई के पास, बायलैटरल मिस्टेक है, यस और नो? मैंने बोला हलवाई अंकल देखो मैं गुलाब, हलवाई अंकल मिल गए, मैं अंकल मैं गुलाब जामुन लेने आया था, मुझे पता नहीं था, आपके छोटू को भी नहीं पता था, उसने गुलाब जामुन की जगह लड्डू पैक कर दिए। अंकल ये पकड़ो अपने लड्डू, मेरे पैसे वापस करो, मेरे पैसे वापस करो। एग्रीमेंट क्या था जल्दी बोलो। वॉइड एग्रीमेंट में सेक्शन कौन सा लगेगा जल्दी देख के बताओ। 65, हेडिंग पढ़ो, obligation of person who has under void, void agreement. अगर आपने कुछ भी पैसा रिसीव किया है आपको वो क्या करना पड़ेगा? What do you mean by the word restore? वापस करना पड़ेगा। क्या बात समझ आ गया? तो वॉइड एग्रीमेंट में अगर आपने कोई चीज किसी से ले ली तो आप उसकी वो चीज उसको वापस करेंगे। और अगर आपने लेके वो चीज खा ली, एग्जाम्पल लेना, अगर वो चीज कंज्यूम कर ली, तोड़ दी, खराब कर दी, तो आप वो चीज तो वापस नहीं कर पाओगे, बट आपको उसकी जगह उसकी मनी देनी पड़ेगी। क्या मेरी बात क्लियर? अगर आपने वो चीज खा ली हुई तो आपको उसकी क्या देनी पड़ेगी? अगर मेरा डाउट, सब बच्चे इसका एग्जाम्पल मैं दूंगा, घबराना मत। क्या बात क्लियर? मैंने वॉइड एग्रीमेंट समझाया, समझ आया। अब एक और एग्जांपल लेता हूं, लेकिन अब की बार वॉइड एग्रीमेंट का नहीं लेता, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट का लेता हूं। सब बच्चे बोर्ड पे देखो, मैंने तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट किया तो मैं अपनी बाइक बेचूंगा। तुमने कहा सर कब दोगे? मैंने कहा बाइक ले जा, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट हम नेक्स्ट वीक करेंगे।
मेरा डाउट, मैंने क्या बोला, कॉन्ट्रैक्ट हम नेक्स्ट वीक करेंगे। या लेट सपोज करो एग्जांपल, तुमने कहा, मैंने कहा मैं बाइक दूंगा पचास हजार में, तुमने कहा सर कब दोगे, मैंने कहा नेक्स्ट वीक। मैं बाइक अभी नहीं दूंगा, नेक्स्ट वीक दूंगा। तुमने कहा ठीक है सर, पचास हजार चाहिए। तुमने कहा सर मैं थर्टी थाउजेंड कैश दे दूं, मैंने कहा पचास की बात हुई है, कहता सर थर्टी थाउजेंड कैश ले लो और बीस हजार का मेरे पास एक लैपटॉप पड़ा है वो आपको दे दूंगा। मैंने कहा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं, कुछ काइंड में ले लूं कुछ कैश में ले लूं? आवाज नहीं आई, मैंने ले लिया। अब सुनना बात, मैंने दी, अब मेरा टर्म समझना, मैंने बाइक देनी है अगले हफ्ते, इसने भी मुझे कैश देना है अगले हफ्ते, लैपटॉप इसने मुझे एडवांस के रूप में दे दिया। क्या बात क्लियर? कैश अगले हफ्ते देगा जब मैं बाइक दूंगा, लैपटॉप इसने मुझे एडवांस के रूप में दे दिया। सब बच्चे देखना, बाइक अगले हफ्ते देने का वादा किया था, आज कॉन्ट्रैक्ट क्या है, वैलिड है। सब बच्चे बताओ, लेकिन तीन दिन बाद रात बाइक की चोरी हो गई, अब मैं दे पाऊंगा या इंपॉसिबल हो गया? कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा तीन दिन बाद या वॉइड एग्रीमेंट हो गया? वॉइड एग्रीमेंट नहीं हुआ सर, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है। क्लियर? अब वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है, सब बच्चे देखो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट पे भी सेक्शन कौन सा लगाना, वॉइड एग्रीमेंट पे भी 65, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट पे भी 65। सब बच्चे बताओ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट पे अब क्या होगा? कमन फास्ट, मेरे को इसका लैपटॉप वापस करना पड़ेगा। अगर वो लैपटॉप मैंने तोड़ दिया, खराब कर दिया, तो मुझे उसकी कंपनसेशन देनी पड़ेगी। तो वॉइड एग्रीमेंट हो चाहे वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। तो मैं याद है हमने ये उस कमरे में बैठ के जब रिवीजन चल रही थी तो एक कंसेप्ट उठा था यहाँ पे। एग्जाम्पल तुमने में से किसी ने मुझसे पूछा था, सर सपोज करो हम एक आर्टिस्ट के पास गए, उससे पिक्चर पेंट करवानी है। मैंने कहा हाँ। तुमने कहा सर हमने उसको एडवांस दे दिया। उसने कहा मैं पांच सिटिंग में तुम्हारी पिक्चर पेंट करूंगा। मैंने कहा ठीक है सर। दो सिटिंग में उसने पिक्चर पेंट करी थोड़ी सी, तीसरी सिटिंग में वो बेचारा मर गया। हमने पूरे पैसे उसको एडवांस दिए थे। कमन फास्ट, मेरा डाउट, वो मर गया तो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया? वॉइड हो गया। यस और नो? मेरा डाउट, दो सिटिंग के पैसे काट के क्या उसके घर वालों को तुम्हें बाकी थ्री सिटिंग के पैसे रिटर्न करने पड़ेंगे? सेक्शन कौन सा लगाना? 65। क्या मेरे बच्चों बात क्लियर? वॉइड एग्रीमेंट हो चाहे वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हो, आपको क्या करना पड़ेगा? रिस्टोर का मतलब या सामान वापस नहीं कर पा रहे, सेक्शन कौन सा क्लियर? 65। अब कौन सा आया? सेम टू सेम है, बस इसको कब लगाना? जब वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट है। मैंने तुम्हें चीटिंग करके, फ्रॉड करके तुम्हारी गाड़ी, अपनी खराब गाड़ी तुम्हें बेच दी पचास हजार रुपए में, खराब गाड़ी तुम्हें चीटिंग करके बेच दी पचास हजार रुपए में, तुमने गाड़ी ले ली, मुझे पचास दे दिया। सब बच्चे बताओ, तुमने कोर्ट में प्रूफ कर दिया कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है, मैंने तुम्हारे साथ फ्रॉड किया है। कोर्ट ने बोला कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है, कैंसिल करो। कोर्ट ने बोला कैंसिल करो। सब बच्चे बताओ क्या हम एक दूसरे की चीज वापस करेंगे? मैंने तुम्हें खराब गाड़ी दी थी, मेरी गाड़ी वापस करो। तुमने पचास हजार दिया था अपना, पचास हजार वापस लो। वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट में भी रिटर्न करना पड़ेगा, लेकिन सेक्शन कौन सा लगाएंगे? पढ़िएगा। When a person at whose option contract is rescind it. What is rescind? Cancel it. The other party need not perform any promise. The party rescinding a voidable contract shall, if he has received any from another to such contractor, restore such benefit. अगर कुछ लिया है तो वापस करो। दोनों ने लिया दोनों वापस करें, एक ने लिया तो एक वापस कर। क्या बात क्लियर? तो वॉइडेबल का सेक्शन फिर से बोलो, और वॉइड एग्रीमेंट वॉइड कॉन्ट्रैक्ट का सेक्शन 65। मेरे बच्चों बोलो क्लियर है? आवाज नहीं आई। अगला सेक्शन 66, 67 तो लड्डू से हैं, पिद्दू से कुछ है ही नहीं सिखाने का। 66 कम्युनिकेशन ऑफ रिसेशन। एक बार फिर से बोलो, रिसेशन का मतलब क्या होता है? कैंसिल करना। बिल्कुल ठीक बोला, रिसेशन माने कैंसिल करना। अगर मैंने कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है तो क्या मुझे तुम्हें बताना पड़ेगा? आवाज नहीं आई। मेरा डाउट। अब मैं क्वेश्चन पूछता हूं तुम्हें, तुमने बाबा सर को बोला मुझे क्लास लेनी है, बाबा सर ने कहा ठीक है, बाद में तुम्हारा मूड चेंज हो गया, तुम कॉन्ट्रैक्ट क्या करना चाहते हो? कैंसिल। कैंसिल को कम्युनिकेट भी वैसे ही करना जैसे ऑफर और एक्सेप्टेंस को कम्युनिकेट करते थे शुरू के चैप्टर्स में, याद है? मेरा डाउट, ध्यान से पढ़ना, कुछ नहीं है सेक्शन। क्या कहते हैं एक लाइन में पढ़ना? Rescission must be communicated to the other party in the as, मतलब मुझे याद करके बताओ, प्रपोजल यानी ऑफर, ऑफर को कम्युनिकेट कैसे करते थे? ऑफर कम्युनिकेट कैसे होता था? ऑफर कम्युनिकेट तब माना जाता था जब ऑफरी को पता लग जाए हमारी ऑफर का। आवाज नहीं आई? ऐसे रिसेशन कम्युनिकेट कब माना जाएगा? जब सामने वाली पार्टी को रिसेशन है। तुमने वापस सर को मैसेज देखा मुझे आपसे क्लास नहीं लेनी, मैसेज उनके मोबाइल पर डिलीवर हुआ, उन्होंने पढ़ा नहीं है, क्या रिसेशन कम्युनिकेट हो गया? जब उन्होंने पढ़ लिया तो रिसेशन कम्युनिकेट हुआ। रिसेशन वैसे ही कम्युनिकेट होगा जैसे प्रपोजल कम्युनिकेट होता था। कुछ है सेक्शन में? कौन सा सेक्शन? 67। क्या बात। अब देखते हैं तुम्हारे लिए एक सवाल। 60 कौन सा है ये? 66 करा दिया, कौन सा रह गया? मैं 67 में बात बोलूंगा, डिट्टो यही बात मैंने और भी कहीं बोली है पिछली क्लास में, आपने ढूंढना है मैंने कहां बोली थी। मैं बोलता हूं, effect of neglect of promisee to afford promisor reasonable facility for performance.
Effect of neglect, neglect लापरवाही of promisee to afford promisor reasonable facility for performance. Example याद कराता हूं, कंसेक्शन तुम याद कराओगे, बोलो मंजूर है? मैंने हलवाई को बोला मैं सब्जियां ला दूंगा, संडे को मेरे घर में फंक्शन है, खाना बना देना आके। कहता है ठीक है। संडे को वो सुबह आया, मैंने सब्जियां लाके ही नहीं दी। Did I provided him reasonable opportunity to perform? आवाज नहीं आई। जब मैं सब्जियां लाके ही नहीं दे रहा, रॉ मटेरियल लाके ही नहीं दे रहा, तो वो बनाएगा कैसे? क्या मैं ठीक बोल रहा हूं? मैं निग्लेक्ट कर रहा हूं, लापरवाही कर रहा हूं, उसको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी, तो हलवाई क्या करे जल्दी बोलो? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करके अपने नुकसान की मुझसे डैमेजेस मांगे। पढ़ना सेक्शन 67, प्रोमिसर की is excused. इस एग्जांपल में हलवाई को दो मिनट प्रोमिसर मान लो, promisor is excused by such negligent or refusal as to any non-performance caused by thereby. आप सीधा एक्सक्यूज कर दो, आप मतलब हलवाई साहब आप मेरी वेट मत करो, अगर मैं बदतमीजी कर रहा हूं तो आप क्या बोलो कि मैं परफॉर्म, डैमेजेस मैं आपको दूंगा हलवाई साहब, आपको राइट है, आप वहीं खत्म कर दो कॉन्ट्रैक्ट। हलवाई साहब आपको बेइज्जती और कराने की जरूरत नहीं है, आप अपना परफॉर्मेंस परफॉर्म करो या रिफ्यूज कर दो, मना कर दो जी, जब आपने फैसिलिटी नहीं दी तो मैं कहां से आके परफॉर्म करूं। ये बात कहां पड़ी थी? आवाज नहीं आई। क्या बोला मेरे बच्चे ने? 53, वेरी गुड। देखना 53 क्या है। If party prevents other from performance his promise, contract becomes and he is entitled to compensation from the, बिल्कुल ठीक बोला। सेक्शन कौन सा? अब पेपर में कंफ्यूजन की कोई जरूरत नहीं है। अगर एक पार्टी दूसरे को रोक रही है काम करने से या अपॉर्चुनिटी नहीं दे रही करने को, you can use 53 also, you can use 67 also. Overlap कर रहे हैं ये, क्या बात क्लियर है? मेरा डाउट, कैन आई प्रोसीड? 53 एंड कौन सा? 67। बोलो जी क्लियर? क्या ये बॉक्स क्लियर हो गया? चलिए जी मूव करते हैं नेक्स्ट बॉक्स पे। बॉक्स का नाम डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। हेडिंग मतलब समझाओ, डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। खत्म हो गए कॉन्ट्रैक्ट, डिस्चार्ज हो गए माने खत्म हो गए। बहुत इजी है ये तो, मुश्किल से 5-7 मिनट में निपट जाएगा। कौन कौन होली की छुट्टियों में, होली की छुट्टी में पढ़ा था घर बैठ के? हैं कहीं आज भी अच्छे बच्चे मेरी बिरादरी के लिए? हाँ नहीं, देखो एंजॉय भी करना होता है, लेकिन अब जैसे जैसे समय बढ़ रहा है ना, आजकल लोग एंजॉय वाले कम है और पढ़ने सिंसियर बच्चे ज्यादा हो गए हैं आजकल, मुझे ऐसा लगता है। हाँ जी, लेकिन आप मानो ना मानो, दिल्ली में होली वैसे नहीं खेलते जैसे यूपी में खेलते हैं।
मेरा कल सौभाग्य से मैं यूपी में ही था, कल मैं यूपी में ही था, मतलब मैं देख रहा था लोगों को कैसे वो खेलते हैं, भाई साहब पता लग रहा था कि खेली जाती है होली यूपी। मेरा डाउट आगरा में था मैं, मेरा डाउट मैं जिस होटल में था वहां पे सामने मोहल्ले थे कुछ, मैं देख रहा था पागलों की तरह। मेरे, मैं वहां से जब निकला तो तकरीबन 11 बजे मेरा चेकआउट था होटल से। जब मैं चला वहां से तो मथुरा वृंदावन वाला रूट मैंने जानबूझ के पकड़ा, एक्सप्रेस में छोड़ दिया मैंने। मैंने कहा पुराने रूट से चलते हैं, वृंदावन आएगा मथुरा आएगा, जरा देखे तो सही के माहौल। मतलब पागल होती है ना दुनिया, पागल। होली पे ऐसा लग रहा था कि लोग पागल हो गए, ऐसे होली खेलते हैं वहां पे लोग, होली खेलते हैं। लेकिन अच्छा तत्व, अच्छे लोग कम थे, शरारती अंसर ज्यादा थे वहां पे। शराब पी रखी बहुत लोगों ने वहां पे, बहुत लोगों ने शराब पी रखी। मेरा डाउट। चलो let's come back to the topic, discharge of contract. Discharge माने एंड करो कॉन्ट्रैक्ट को। पहली हेडिंग डिस्चार्ज बाय परफॉर्मेंस। सब बच्चे बताओ सबसे इजी तरीका, अगर हम दोनों ने परफॉर्म कर दिया तो कॉन्ट्रैक्ट वैसे ही डिस्चार्ज। तुमने पैसे दिए, वैभव सर ने पढ़ा दिया, ये कौन सी परफॉर्मेंस है? अबे परफॉर्मेंस कौन सी है? एक्चुअल परफॉर्मेंस। दोनों ने अपना अपना काम कर दिया। क्या बात क्लियर? अच्छा दूसरा, किसी को याद है व्हाट वाज अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस समझाई थी? मेरा डाउट, मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, मैं अगले दिन तुम्हारे को पढ़ाने आया, तुम पढ़ने ही नहीं आए, तुम पढ़ने नहीं आए, मैं तो पढ़ाने आया था। क्या मैंने अटेम्प्ट किया था? सब बच्चे बताओ, मेरा डाउट, क्या मेरी तरफ से कॉन्ट्रैक्ट रहेगा या खत्म? क्योंकि मैंने तो अटेम्प्ट दे दिया, बात खत्म। क्लियर? तो मेरा सबसे पहला सवाल, परफॉर्मेंस को डिस्चार्ज की हेडिंग नंबर 1 पढ़ो, discharge by performance. Performances of two types, कौन कौन से? एक्चुअल एंड अटेम्प्टेड। बोलो जी, क्लियर है? Second heading discharge by mutual में सेक्शन कौन सा आ गया? कान खड़े करो। 62 में तीन बातें, नोवेशन, ऑल्ट्रेशन और रेसिशन। क्या अच्छा एक बात बताओ, इन तीनों के ऊपर ये क्यों बोला डिस्चार्ज बाय म्यूचुअल एग्रीमेंट? क्या नोवेशन, ऑल्ट्रेशन, रेसिशन में एक पार्टी का मर्जी होता है या दोनों म्यूचुअली चाहते हैं? दोबारा समझाओ, नोवेशन, ऑल्ट्रेशन, रेसिशन क्या था? या आ गया समझ? Third heading discharge by impossibility of performance. अब इसका क्या मतलब है डिस्चार्ज बाय इंपॉसिबिलिटी? कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया, पॉसिबल या इंपॉसिबल? मेरा डाउट, सब बच्चे यहां पे मुझे याद कराएंगे, इंपॉसिबिलिटी दो थी, इनिशियल और सुपरवीनिंग, दोनों में बात में डिफरेंस बताएंगे क्या था? जो स्टार्टिंग से इंपॉसिबल है वो इनिशियल इंपॉसिबिलिटी, और जो अच्छा, यहाँ पे इनिशियल की बात नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि हेडिंग है डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। इनिशियल में तो कॉन्ट्रैक्ट बनता ही नहीं है, तो डिस्चार्ज कहां से हुआ? यहां पे हमें किसकी बात करनी है? सिर्फ सुपरवीनिंग इंपॉसिबिलिटी की। What is supervening impossibility? Contract जब बना बिल्कुल पॉसिबल था, बाद में जब इंपॉसिबल हुआ तो वैलिड रहेगा या वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा? वॉइड हो जाएगा जब इंपॉसिबल होगा। परफॉर्म करना होगा या नहीं करना होगा? रीजन बताए कब कब इंपॉसिबल होता है। पहला, unforeseen change in law, law ही बदल गया। मैंने तुम्हें कॉटन बेचने का प्रॉमिस किया था आज, अगले महीने, अगले महीने से पहले गवर्नमेंट ने कॉटन बेचना बैन कर दिया। अब सब बच्चे बताओ, पॉसिबल या इम्पॉसिबल? कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा? Void. Second, a destruction of subject matter essential to that performance. कोई बच्चा समझाएगा मतलब इसका? मेन चीज ही डिस्ट्रॉय होगी जो परफॉर्म करनी थी। गाड़ी बेचनी थी, गाड़ी जल के राख हो गई, बेच पाऊंगा या कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया? Non existence और non occurrence of a particular state of thing which was naturally contemplated by for performing the contract as a result of personal incapacity like dangerous malady. मेरा डाउट, अबे यार ये वो है, हाँ जी, नॉन एग्जिस्टेंस और non occurrence of a particular state of thing. मेरा doubt, which was naturally contemplated for performing the contract as a result of some personal incapacity like dangerous malady. मैं तुम्हें रियल लाइफ में बता देता हूँ ये क्या हुआ था जो ये पॉइंट ऐड हुआ। एक्चुअली क्या था, ये केस लंदन का केस है। <clears throat> एक किंग की कोरोनेशन सेरेमनी थी। एक किंग की ना राज सिंहासन जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, उस अंग्रेजी में कोरोनेशन सेरेमनी बोलते हैं। एक किंग की कोरोनेशन सेरेमनी थी, एक बंदा देखना चाहता था वो, लेकिन वो इनवाइटेड नहीं था राजमहल में जाने के लिए। अब महल में नहीं जा सकता भाई, इनवाइटेड नहीं है वो। तो उसने क्या किया, सब बच्चे बोर्ड पे देखो, राजमहल के सामने एक होटल था और होटल के कमरा नंबर 415 से ना की खिड़की से राजमहल दिखता था। तो उसने आइडिया लगाया, वो होटल में पहुंच गया। उसने होटल मैनेजर को बोला मुझे कमरा नंबर 415 चाहिए। होटल मैनेजर ने बोला क्यों? कहता है मैं रहने नहीं आया इस होटल में, मुझे थोड़ी देर के लिए कमरा चाहिए, मुझे खिड़की पे बैठ के देखना है और राजमहल में राजा की वो जो सरमनी होगी, राज सिंहासन, वो देखना है। होटल मैनेजर ने बोला वैसे तो 5000 किराया है, अगर तुम 2 घंटे ही बैठोगे तो 2000 दे देना। कहता है ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, 2000 बैठ, 2000 देगा। और एग्जाम्पल मैंने बनाया, 2 घंटे बैठेगा खिड़की, खिड़की की तरफ, कमरे की खिड़की में, और राज सिंहासन देखेगा। लेकिन अब क्या हुआ, ध्यान से सुनना, राजा की तबीयत खराब हो गई। ध्यान से वर्ड समझना, पर्सनल इनकैपेसिटी, बात समझ आया? उनको एक गंदी सी बीमारी हो गई, डेंजरस मैलिडिटी, गंदी सी एक बीमारी हो गई, उनकी तबीयत खराब हो गई सडनली, तो कॉरोनेशन सेरेमनी कैंसिल हो गई। क्या बोला मैंने? कॉरोनेशन सेरेमनी नॉन अकरेंस या नॉन एग्जिस्टेंस, एग्जिस्ट नहीं हुई, अकरेंस नहीं हुई, क्या वैसे होनी थी? जवाब चाहो। क्या नेचुरली कंटेम्पलेटेड था कि वो होगी, लेकिन वो हुई या नहीं हुई? नहीं हुई। तो वो बंदा बाहर आया, कहता होटल मैनेजर को, शिट्स यार 15-20 मिनट हो गए, अब पता लगा राजा साहब की तबीयत खराब हो गई, कोरोनेशन सेरेमनी कैंसिल, चल मैं जा रहा हूँ। होटल मैनेजर ने हाथ पकड़ा, बोला भाई तू जा, 2000 तो दे जा। कहता किस बात के 2000? जिस पर्पस के लिए मैं आया था, जिस पर्पस के लिए मैंने रूम लिया था, वो तो हुआ ही नहीं। क्या मेरी बात क्लियर? तो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करने की जरूरत है, उसको 2000 देने की जरूरत है या नहीं देने की जरूरत? नहीं देने की जरूरत। पढ़ना जरा एक बार इस पॉइंट को, नॉन एग्जिस्टेंस और non occurrence of a particular state of which was naturally contemplated for performing the contract as a result. क्यों प्रॉब्लम खड़ी हो गई? आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, हाँ जी, डिस्ट्रक्शन ऑफ मेन पर्पस। जो मेन पर्पस था वो ही डिस्ट्रॉय हो गया। जो कॉन्ट्रैक्ट का क्या था बच्चे, मेन पर्पस, वो ही क्या हो गया। इस एग्जाम्पल में कॉन्ट्रैक्ट का मेन पर्पस क्या था? सरमनी अटेंड करना, वही फंक्शन डिस्ट्रॉय हो गया। क्या बात क्लियर है? थोड़ी सी चाय बनवा दो यार, आज पता नहीं क्या हो गया, थोड़ी तबीयत तो ठीक है लेकिन भूख सी लग गई। साथ में कुछ एक आधा स्नैक्स मंगवा देना हल्का। हाँ आप लोग लेंगे थोड़ी थोड़ी चाय? आवाज नहीं आई बेटे, मेरी आदत है, मैं पूछता हूं, आपने जवाब देना नो सर थैंक यू, आप लीजिए, ठीक है, आपने नहीं बोलना कि यस सर। ओके, मेरा डाउट बच्चे, मेरा तीसरा पॉइंट हो गया destruction of subject matter, clear है? मेरा डाउट लास्ट सवाल, डिक्लेरेशन ऑफ वॉर। सब बच्चे लास्ट पॉइंट समझा दो। वॉर हो गया, वॉर, कमन कमन कमन। मैंने चाइना से एक, एक, एक क्या बोलते हो कंटेनर इंपोर्ट करना था, कॉन्ट्रैक्ट हो गया था, लेकिन जब वो आना था उससे पहले इंडिया चाइना का क्या हो गया, वॉर। आ पाएगा या इम्पॉसिबल हो गया? बेटा ये चार ग्राउंड है सुपरवेनिंग इम्पॉसिबिलिटी के, पेपर में आ सकते हैं। इन चारों में एक ही आंसर, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो जाएगा। क्या मेरे बच्चों को क्लियर है? आवाज नहीं आई। अगली heading, discharge by lapse of time. अब इसका क्या मतलब? टाइम ही लैप्स हो गया, मतलब क्या हुआ, खत्म हो गया। मेरा doubt, discharge by lapse of time. हाँ एग्जाम्पल, तुमने एक मूवी की टिकट बुक कराई, 6 से 9 का शो था, आवाज नहीं आई, 6 से 9, तुमने उसके लिए पैसे पूरे पे कर दिए, लेकिन तुम नौ, 6 से 9 में नहीं जा पाए, आवाज नहीं आई। क्या कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज हो गया, तुम्हारे पैसे रिफंड हो जाएंगे? आवाज नहीं आई। मेरा एक मिनट रुक जाओ, पहले मुझे देखने दो, पैसे रिफंड हो जाएंगे, एक मिनट।
पहले मैं लॉ लगाता हूं सर, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया। अभी आपने पढ़ाया था जब कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होता है तो 65 नंबर सेक्शन है, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट में अगर कुछ दिया तो वो वापस मिलता है। क्या ये बात क्लियर है? तो 64 5 लगाएं तो अगर पिक्चर की शो हमने मिस कर दिया तो हमारे को रिफंड मिलेगा, यस और नो? 65। लेकिन अब ध्यान से सुनना, क्या मूवी टिकट वाले पहले ये बात क्लियर करके रखते हैं कि अगर आपने टिकट शो मिस कर दिया your money is non refundable? क्या वो ये बात पहले लिख के सेक्शन 65 को ओवर रूल कर देते हैं? अगर वो ऐसा ना लिखे कि नॉन रिफंडेबल, ऐसी बातें वो नहीं लिखते, तो 65 लगा के क्या आप अपनी फीस रिफंड ले, अपने टिकट के पैसे रिफंड ले सकते हो? आवाज नहीं आई? Is it okay? मेरा डाउट, सब बच्चे लैप्स ऑफ टाइम के बाद चले, discharge by operation of law. अब की बार डिस्चार्ज किसने किया? Operation of law. Best example दो इसका, लॉ लग गया इस वजह से। ऑपरेशन ऑफ लॉ में death is the best example. हाँ जी सर, देखो death, death of promiser, insolvency, ये दो एग्जांपल बेस्ट है यहाँ पे। बच्चों मैंने तुम्हें बोला था मैं पेंटिंग बनाऊंगा, उससे पहले मैं मर गया। मैंने बोला था मैं पढ़ाऊंगा, मैं मर गया। परफॉर्म हो पाएगा या डिस्चार्ज हो गया? यहाँ पे लॉ लग गया, लॉ कहता है डेथ या इंसॉल्वेंसी के बाद कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं होंगे। लेकिन सारे कॉन्ट्रैक्ट ये जो पर्सनल स्किल्स वाले थे, क्या ये बात बार बार बोल रहा हूं, कॉन्ट्रडिक्शन तो नहीं आ रही मेरी कॉन्ट्रैक्ट की किसी क्लास में? मेरे किसी कंसेप्ट में कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होगा आपको। मैं उल्टा रिलेट करता हूं, यार मैंने वहां पे ये बोला था, यहाँ पे मैं ये बोल रहा हूं। क्लियर है? मेरा नेक्स्ट सवाल, अगर प्रॉमिसर मर गया या इंसॉल्वेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं होगा। अगली हेडिंग, कम ऑन फास्ट। का बच्चा मुझे याद कराएगा ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या है? ब्रीच, मैंने बोला क्या मेरी कार लोगे? तुमने कहा हाँ। मैंने कहा कब लोगे? तुमने कहा अगले मंडे को। कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तुम्हारा वेडनेसडे को फोन आया मुझे कार नहीं चाहिए। ब्रीच का मतलब डिफॉल्ट कर रही है सामने वाली पार्टी, मुझे कार। तो बताओ सब बच्चे मैं क्या करूं, वेट करूं या डिस्चार्ज हो गया कॉन्ट्रैक्ट? क्या मैं तुमसे डैमेजेस मांग सकता हूं इस केस में? तुमने बदतमीजी करी। नेक्स्ट सवाल, ये आपको आता है 63 अभी पढ़ा था, बताओ क्या है? प्रॉमिसी में वेव और वैभव सर ने तुम्हारी पूरी फीस या कुछ फीस माफ कर दी, तो तुम्हें परफॉर्म करने की जरूरत है वो पोर्शन या नहीं करना? नेक्स्ट सवाल, ये तुम्हें आता है 67, अगर मैं हलवाई को रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ना दूं परफॉर्म करने को तो वो बेचारा परफॉर्म करे या वो कैंसिल कर सकता है कॉन्ट्रैक्ट? सेक्शन कौन सा है? लास्ट पॉइंट छोटा सा, मर्जर ऑफ राइट्स का बच्चा याद कराएगा, मर्जर ऑफ राइट। यहां पे कोई इंफीरियर राइट सुपीरियर राइट में मर्ज हो गई। This could be an example of novation also. अब जो मैं दे रहा हूं, this could be an example of novation also. Clear है? सपोज करो तुम आए वैभव सर को बोला, वैभव सर हमें सिर्फ लॉ की क्लास लेनी है। उन्होंने बोला बेटा 10,000 फीस है। कॉन्ट्रैक्ट हो गया तुम्हारा वैभव सर के साथ 10,000 में, तुमने 10,000 दे दिए। उसके बाद तुम आए वैभव सर हमें ना पूरा कोर्स पढ़ना है।
हमें ना पूरा कोर्स पढ़ना है। बाबू सर बोले थर्टी थाउजेंड फीस, तुमने कहा सर हमने तो लॉ के टेन थाउजेंड दे रखे हैं, हम थर्टी और क्यों दे, वो टेन थाउजेंड एडजस्ट करो हमसे, और कितने ले लो, ट्वेंटी ले लो, और हम तो लॉ तो पढ़ ही रहे हैं, तो वो फाउंडेशन का पार्ट ही था, वो हमने पहले पढ़ लिया। सब बच्चे बताओ तुम क्या चाह रहे हो, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताओ। तुम ये चाह रहे हो लॉ वाला अलग रहे और तुम चार सब्जेक्ट दोबारा पढ़ना चाह रहे हो, या तुम चाह रहे हो लॉ वाला उसी में मर्ज हो जाए, उसी में कमन फास्ट क्या हो जाए, तुम और ट्वेंटी थाउजेंड देके बाकी तीन पढ़ लो, टेन तो तुमने लॉ का पहले ही दे दिया। यस और नो? मेरा डाउट, जवाब दो। तुम क्या चाह रहे हो, लॉ वाले पैसे, लॉ वाला कॉन्ट्रैक्ट उसी में क्या हो जाए, तुम्हें चारों पेपर दोबारा नहीं पढ़ने, तुम्हें सिर्फ अब और कितने पढ़ने हैं, तीन पढ़ने हैं। तो यहां छोटा कॉन्ट्रैक्ट बड़े कॉन्ट्रैक्ट में क्या हो गया, मर्ज। यस और नो? क्या इसे ऑल्ट्रेशन और नोवेशन के एग्जांपल्स में भी डाल सकते हैं? उसी में कटिंग कर दी, ऑल्ट्रेशन है नया बना लिया, नोवेशन। क्या बात क्लियर है? आवाज नहीं आई। क्या एक स्लाइड खत्म हो गई आज की? आवाज नहीं आई? मेरा डाउट। अब कौन सी आई? स्लाइड नंबर टू। कौन सा, कौन सा, कौन सा? ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। ये पूरा ब्रीच है, breach, remedies for breach of contract. एक मिनट का हॉल्ट ले लेते हैं भाई। यार हम पंजाबी हैं, जिस दिन हम ना तुम्हारी वाली हरकतें कर देना उस दिन परेशान होते हैं। मैं बस सच बता रहा हूं तुम्हें, हमें पंजाबी, हम कई बार अगर थोड़े पंजाबियों वाली हरकतें बंद कर देना तो परेशान हो जाते हैं। मैं परेशान हो रहा हूँ आज, मुझे भूख लग रही है बहुत तगड़ी वाली। हम पंजाबी हैं, हमें खाने हो तो सुबह पराठे, आलू के, गोभी के, समझ रहे हो बात को, मक्खन डाल के, साथ में ग्लास लस्सी का चाहिए, गर्मी है तो। आज पता नहीं कल हम ट्रैवल करके आए, मेरी मामा कहती है बेटा एक काम कर, मैं कहा जी मामा, बोली आज ना तू ना सैंडविच खा जा एक, मैंने तेरे को खीरे लगा के देती हूँ और बटर लगा के देती हूँ, तू क्या खा जा, सैंडविच। अब मैंने सैंडविच खा लिया। अब मेरा जो दिमाग है ना उसमें यही आ रहा है, आज मैंने कुछ खाया नहीं यार। हम पंजाबी हैं, हम रह नहीं सकते, आज ना हमने कुछ खाया। आप बिलीव करोगे, हमारा पक्का शहर है अमृतसर, एक शहर है अमृतसर पंजाब में, सबसे ज्यादा फूडी अमृतसर में मिलेंगे आपको। वहां पे देसी घी का ऐसे यूज होता है जैसे यहाँ पानी का यूज होता है। पराठे के ऊपर देसी घी ऐसे डालते हैं जैसे आप, आप हैरान हो जाओगे अगर आप में से किसी ने वीडियो देखी हो या कोई गया हो। वहां पे 90% अमृतसर के लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है। मतलब हर किसी को जो बुढ़ा है उसको हार्ट की दिक्कत है वहां पे, लेकिन तब भी बाज नहीं आते वो। उनकी सोच क्या है, ऐसा पंजाबी, मरना तो सबने है, खा के मरो, मरना तो है ही भाई। क्लियर है? चलो let's come back. Okay okay बिना डाउट स्लाइड नंबर टू की तरफ मूव करते हैं। थोड़ा सा स्लाइड वन फिनिश हुआ। ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, सब बच्चे ब्रीच का मतलब जल्दी से, breach means failure of a party to perform his और her obligation under a contract. Failure कर रहे हो तुम, तुम फेल कर रहे हो। मैंने तुम्हें बोला मैं पढ़ाऊंगा, तुमने कहा ठीक है सर कल हम आएंगे, तुम नहीं आए फीस लेके। सब बच्चे बताओ ब्रीच किसने करा? सामने वाले ने ब्रीच किया। मैंने क्या किया? मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बताओ, क्या मैंने अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस दी और तुमने ब्रीच किया? अब देखो हम कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देंगे, मैं कैंसिल करूंगा ये बोल के कि भाई मैंने तो अटेम्प्ट किया था, तुम नहीं ले रहे, ये गलती तुम्हारी, तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से ये ब्रीच है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये ब्रीच है या अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस है? ब्रीच कर दिया तुमने, तुमने लेने से मना कर दिया। बोलो जी ब्रीच का मतलब क्लियर? ब्रीच भी दो तरह की होती है, एक्चुअल ब्रीच और anticipatory breach. Breach is of two types, actual breach और एंटीसिपेटरी ब्रीच। मेरा डाउट, सब बच्चे देखना पहले कौन सी ब्रीच आई? एक्चुअल ब्रीच। सिंपल भाषा, अगर ड्यू डेट पे मना करोगे तो एक्चुअल ब्रीच, अगर प्रायर टू ड्यू डेट करोगे तो एंटीसिपेटरी ब्रीच। तो मैं मंडे को गाड़ी देने का प्रॉमिस मैंने किया था, मंडे को मैं गाड़ी लेके चला गया, तुमने मंडे को ड्यू डेट पे लेने से मना कर दिया, मुझे नहीं चाहिए। This is actual breach. Due date पे मना किया, परफॉर्मेंस की डेट पे, और अगर उससे पहले ही तुमने मना कर दिया, मैंने तुम्हें कहा मंडे को मैं गाड़ी दूंगा, तुम्हारा मेरे को कमिंग नेक्स्ट मंडे को तुम्हें गाड़ी दूंगा मैं, तुम्हारा सैटरडे को ही फोन आ गया, सर मुझे गाड़ी नहीं चाहिए, तुमने टाइम से पहले ही मना कर दिया, परफॉर्मेंस से पहले ही, that is called anticipatory breach, that is called anticipatory breach. क्या बात, क्लियर है बच्चों? तो एक बार फिर से बोलो, अगर ड्यू डेट ऑफ परफॉर्मेंस पे मना करोगे और ड्यू डेट ऑफ परफॉर्मेंस से पहले मना करोगे, ये पीछे वाले भाई साहब नीचे क्या देख रहे हैं भाई साहब? नोट्स है तुम्हारे पास? बुक में देख रहे हो? हाँ, बुक पढ़ रहे हो साथ साथ, गुड। हाँ जी, मल्टीटास्किंग कर रहे हो, गुड, ओके। मेरा डाउट, सब लोग रेडी हैं भाई? ज्यादा नींद तो नहीं आ रही? थोड़ी थोड़ी, थोड़ी थोड़ी आ रही है? आज तो आ रही है सर, आज तो आ रही है। एक्चुअली क्या है, थोड़ा सा रूम हो गया बड़ा और मेरी रिस्ट्रिक्शन है, मैं इससे आगे नहीं आ पा रहा, मेरी भावनाएं समझ रहे हो आप? तो मेरा डाउट, ओके, एंटिसिपेटरी ब्रीच की बात करते हैं। सब बच्चे मेरे को थोड़ा एंटिसिपेटरी पे पेपर में क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। बच्चे मुझे ये बताओ, एंटिसिपेटरी ब्रीच टाइम फिक्स, जिस दिन फिक्स हुआ था उस दिन ब्रीच हुआ या उससे पहले ही हो गया? अच्छा, इसको एक्सप्रेसली भी कर सकते हो और इंप्लाइडली भी। चलो पहले एक्सप्रेसली करो, मैं तुम्हें मंडे को गाड़ी दूंगा, तुम्हारा सैटरडे को फोन आ गया, मैं गाड़ी नहीं ले रहा, या तुम सैटरडे को मेरे घर आके बोल गए भाई मैं गाड़ी नहीं ले रहा। सब बच्चे बताओ ये कौन सी ब्रीच है, ये कौन से वाली है, एक्सप्रेस या इंप्लाइड? एक्सप्रेस। क्या बात क्लियर? इंप्लाइड एग्जांपल देना एंटिसिपेटरी ब्रीच का, इंप्लाइड एग्जांपल।
ओके, मेरा डाउट, बेस्ट एग्जाम्पल, बिल्कुल ठीक एग्जाम्पल इन्होंने दिया, मैं बना देता हूं। मैंने अगले मंडे को गाड़ी देना था, मुझे पता लगा तुम सैटरडे को ही दिल्ली छोड़ के निकल गए यहां से, परमानेंटली तुमने दिल्ली से शिफ्ट कर लिया। तुमने मुझे कुछ बोला या नहीं बोला क्या? लेकिन ये जब तुम दिल्ली से शिफ्ट कर गए हो, कनाडा चले गए तुम, सब बच्चे बताओ गाड़ी ले पाओगे या नहीं ले पाओगे? ये ब्रीच तुमने कब किया, मंडे को या मंडे से पहले? ये कौन सी ब्रीच है? एंटिसिपेटरी ब्रीच है। एक्सप्रेस है या इंप्लाइड है? इंप्लाइड। बोलो बच्चे, क्या बात क्लियर है? अब मैं एक सवाल तुमसे पूछता हूं एंटिसिपेटरी ब्रीच पे, ये जो लंबा सा डब्बा ये लिखा है ये क्या है? सब बच्चे बताओ बोर्ड पे देख के, अगर मैंने एंटिसिपेटरी ब्रीच कर दी तो क्या होगा? डैमेजेस मिलेंगे। मेरे दो एग्जाम्पल से डैमेजेस को लेके। मैंने मंडे को कार देनी थी, सैटरडे को ही मना कर दिया तुमने कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। या एग्जाम्पल ऐसे लेते हैं, मैंने तुमसे गाड़ी मंडे को लेनी थी, I am a buyer, you are the seller, मैंने तुमसे गाड़ी मंडे को लेनी थी। हाँ जी, मेरा डाउट, भैया बाहर ही रख दो, मैं बच्चों के सामने थोड़ी ना खाऊंगा, छोटे क्लासरूम में रख दो। मेरा डाउट, मैं खाऊंगा, ये मुझे देखेंगे ऐसा अच्छा थोड़ी ना लगता है यार, नहीं I don't like this. या तो सब इकट्ठे खाएं, वो एक, एक पैटी या स्नैक्स होंगे, वो कितने लोगों में बांटे भाई? हाँ जी, मेरा doubt. Okay class, coming back, listen listen carefully. मैं क्या बोल रहा था, मंडे को मैं तुमसे गाड़ी खरीदूंगा, बाहर मैं आऊं, तुमने बोला था मंडे को दूंगा, सैटरडे को तुम्हारा फोन आ गया, मैं गाड़ी नहीं दे रहा। गाड़ी से अच्छा एग्जांपल गोल्ड का लो, तुमने बोला मंडे को मैं गोल्ड बेचूंगा, मैंने कहा डन मैं खरीदूंगा, लेकिन सैटरडे को तुम्हारा फोन आ गया, मैं नहीं दूंगा। अब सब बच्चे बताओ मैं क्या करूं? मेरा डाउट, सब तुमने कब मना किया मुझे सैटरडे को? ध्यान से सुनना, जिस दिन तुम मना कर रहे हो क्या मैं उसी दिन कैंसिल मार के तुमसे डैमेजेस ले लूं? या option one, this is option first, जिस दिन तुमने ब्रीच किया मैं उसी दिन कैंसिल मारूं और उस दिन तो मेरा जो भी लॉस हुआ है मैं लॉस का क्या ले लूं? डैमेज। ऑप्शन टू, हो सकता है मैं वेट करूं, मैं वेट करूं मंडे तक। मैंने मन में सोचा क्या पता बंदे का मूड चेंज हो जाए, मैंने तुम्हारी मंडे तक वेट करी, परफॉर्मेंस की डेट तक। मैंने मंडे को फिर पूछा, भाई तुमने कहा मैंने नहीं देना, मैंने कहा ठीक है फिर मैं आज कैंसिल कर रहा हूं, मैं आज क्या ले रहा हूं? डैमेज, इस दिन का लॉस ले लो। अब तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, या तो तुम सैटरडे को ही कैंसिल कर दो या तुम मंडे को। अगर सैटरडे को कैंसिल कर रहे हो तो सैटरडे तक तुम्हारा जो लॉस हुआ तुम डैमेजेस ले लो। अगर तुम सैटरडे को नहीं कैंसिल कर रहे बल्कि तुम दो दिन और वेट कर रहे हो, मंडे को जिस दिन ड्यू डेट था उस दिन कैंसिल करो और उस दिन तक तुम्हें जितना लॉस होगा वो डैमेजेस ले लो। क्या बात क्लियर? सब बच्चे पढ़ना। Effect of anticipatory breach, either treat the contract as a, And sue the other party for, for breach of contract immediately. That is Saturday मेरे एग्जांपल में। और, और आगे may elect not to rescind the contract but to treat the contract as a and wait for and then sue it if not perform. यानी ये कह रहा है मंडे तक की वेट करो और मंडे को परफॉर्म ना हो फिर डैमेजेस लो। ये है कौन सा कंसेप्ट दोस्तों? Anticipatory breach. Can I take a 5 minutes break? अब मैं ब्रेक ऑफ 5 मिनट्स, 5 मिनट्स की ब्रेक लगा देना, ओनली 5 मिनट्स प्लीज। आप लोग नीचे मत जाना। हाँ, किसी को मेरी तरह बहुत भूख लग रही हो तो चले जाना। I will take a break of 5 minutes.
हाँ जी क्लास, चलिए ब्रीच का मतलब, I repeat my question once again, breach का मतलब सामने वाली पार्टी क्या कर रही है? डिफॉल्ट कर रही है। Breach can be of two types, actual और एंटीसिपेटरी। एक्चुअल में क्या था? ड्यू डेट पे मना करना, और एंटीसिपेटरी में क्या था? ड्यू डेट से पहले मना करना। क्या बात क्लियर? अब मेरे बच्चों ध्यान से सुनना, जब भी ब्रीच होगा तो दो पार्टीज, जिसने ब्रीच किया वो डिफॉल्टिंग पार्टी और जिसके साथ नुकसान हुआ वो एग्रीव्ड पार्टी। फिर से बोलता हूं, डिफॉल्टिंग पार्टी जिसने ब्रीच किया और जिसके साथ हुआ, क्या बात क्लियर? एग्रीव्ड पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर लिखा गया, नाम है remedies for breach of contract. Chapter का नाम है remedies for breach of contract, remedies for breach of contract. क्या बात क्लियर? मेरा डाउट, सब बच्चे बोर्ड पे देखो, remedy number one rescission, remedy number two नहीं, रेसिशन फर्स्ट है, चलो इसको ना डैमेज सेकंड है, उसके बाद कोई भी नंबरिंग दे दो, इंजंक्शन को, नॉन परफॉर्मेंस को थर्ड, इंजंक्शन को फोर्थ, क्वांटम मेरिट को फिफ्थ। पांच रेमेडीज हैं किसके पास? एग्रीव पार्टी के पास, अगर उसके साथ ब्रीच हुआ है तो। सबसे पहली remedy rescission. What do you mean by the word rescission? Cancellation. अगर आप मेरे साथ ब्रीच कर रहे हो तो मैं कॉन्ट्रैक्ट में रहूं या कैंसिल करूं? कैंसिल करूंगा। तो कैंसिल के लिए मेरी पहली रेमेडी का नाम क्या है दोस्तों? पढ़ना, right for when a contract is broken by one party, other party may treat the contract as a rescinded. बोलो बच्चे क्लियर है? रिसेशन समझ आया? आवाज नहीं आई? मेरा डाउट सब बच्चे अब आए सेकंड रेमेडी पे। सेकंड रेमेडी का नाम पढ़िए, suit for, suit for damages. मेरा डाउट सब बच्चे बताओ डैमेज का मतलब क्या है? अगर कॉन्ट्रैक्ट में ब्रीच हुआ और सामने वाली पार्टी को कोई मॉनेटरी लॉस हुआ है तो वो मॉनेटरी लॉस किसके रूप में ले सकता है? डैमेज के रूप में। Damage is are of multiple types. देखो पहला ordinary damage, special damage, vindictive damage, nominal damage, damages for deterioration by delay, and sixth is penalty and या प्रीफिक्स डैमेजेस, जिसे बोलते हैं पेनल्टी एंड लिक्विडेटेड डैमेजेस। कुल मिला के छह तरह के डैमेजेस हैं जो आप ले सकते हो। अरे कौन सी पार्टी ले सकती है भाई? एग्रीव पार्टी। पहला डैमेज ऑर्डिनरी डैमेज का मतलब आपका कोई जेन्युइन लॉस हुआ है ब्रीच से, आप ले लो मुझसे। अगर आपका कोई जेन्युइन लॉस हुआ ब्रीच से, आप मुझसे ले लो, कोई मना ही नहीं है। मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया था अपनी कार दूंगा, मारुति ऑल्टो कार एक लाख रुपए में, मैंने नहीं दी एंड मौके पे, तुमने मार्केट से मेरे जैसी कार एक लाख पे मैंने देने का वादा किया, मैंने नहीं दी, तुमने मार्केट में मेरे जैसी कार एक लाख दस हजार में ली, बिल्कुल मेरे जैसी कार तुम्हें दस हजार महंगी मिली। किसकी वजह से दस हजार का लॉस हुआ?
मेरी वजह से, क्या मुझे तुम्हें देना पड़ेगा? विच डैमेज? Ordinary damage. ये बिल्कुल आपका जो जेन्युइन लॉस हुआ है, आपका जो भी जेन्युइन लॉस हुआ आप ले सकते हो। बोलो बच्चे clear? But please don't ask for any remote और इनडायरेक्ट लॉस। ऑर्डिनरी डैमेज में दो लॉस नहीं मिलेंगे, रिमोट या इनडायरेक्ट लॉस, बहुत दूर का लॉस। सपोज करो आपने मुझसे ऑल्टो कार लेनी थी बिकॉज आपको अपने गांव में ले जाके शादी में इसको किराए पे चलाना था और वहां से पचास हजार कमाना था। सुनाई दी मेरी बात? मेरे से ऑल्टो कार लेके आपने गांव में लेके जानी थी, शादियों में चला के पचास हजार कमाना था। ये है रिमोट या इनडायरेक्ट लॉस। मेरा डाउट, आपको मैंने कार नहीं दी, आपने मार्केट से कार जब तक ली शादियों का सीजन खत्म हो गया, शादी में आप जा नहीं सके, आपका दस हजार गाड़ी महंगी खरीदने का लॉस हुआ और पचास हजार शादियों में नाच चलाने का लॉस हुआ, साठ हजार का आपका लॉस हुआ। I will not give you sixty thousand, very clear. Ordinary damage में मैं सिर्फ कितने पैसे दूंगा? टेन थाउजेंड। क्या बात क्लियर है? आवाज नहीं आई? या केस था हेडले वर्सेस बेक्सेंडेल का, जिसमें बिल्कुल ऐसी ही बात हुई थी कि भैया ऑर्डिनरी डैमेज ले लो, कोई रिमोट या इनडायरेक्ट लॉस नहीं मिलेगा। क्लियर? नेक्स्ट सवाल, अगला वर्ड क्या आया दोस्तों बताओ? Special damages. Now what do you mean by the word special damage? मेरा डाउट, स्पेशल डैमेज चाहिए तो पहले आपको मुझे स्पेशल सर्कमस्टांस बताने पड़ेंगे। स्पेशल डैमेजेस तभी मिलेंगे, कमन फास्ट। दोबारा एग्जांपल देता हूं, आपने मुझे बोला सर हमें अकाउंट्स की क्लास लेनी है, मैंने कहा ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अकाउंट्स की क्लास ले लो, टेन थाउजेंड में देंगे हम आपको अकाउंट्स की क्लास। आ-, आप देखो मेरी बात सुनना, टेन थाउजेंड में देंगे। इधर अगर मैंने टाइम पे क्लास नहीं दी, आपने मार्केट से वही क्लास ग्यारह हजार में ली, आपका एक हजार का लॉस हुआ, ये तो कौन सा डैमेज था जल्दी बोलो? ऑर्डिनरी। अब सपोज करो, एग्जाम्पल ध्यान से सुनना, आपने वैभव सर को बोला सर प्लीज मुझे अकाउंट्स पढ़ा दो, वैभव सर बोले बेटा टेन थाउजेंड, बोला सर मैं टेन थाउजेंड दे दूंगा प्लीज पढ़ा दो, बिकॉज आप मुझे पढ़ाओगे तो मैं इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को अकाउंट्स पढ़ा दूंगा, वहां से सर मैं पचास हजार कमा लूंगा। ये बच्चे ने बात वैभव सर को बताई, सर आप मुझे जो पढ़ाते हो वही चीजें जाके मैं इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को पढ़ा देता हूं और मैं कितना कमा लेता हूं सब बच्चे बताओ, पचास हजार। सर प्लीज मुझे अच्छे से पढ़ाना ताकि मैं आगे अच्छे से पढ़ा सकूं, नहीं तो सर देखो सर, बात समझ आई आपको बच्चों? वैभव सर ने ऐन मौके पे मना कर दिया मैं नहीं पढ़ाऊंगा। मेरा डाउट, वैभव सर ने मना कर दिया तो वो आगे पढ़ा पाया या नहीं पढ़ा पाया, उसके हाथ से बच्चे निकल गए, कितने का लॉस? क्या उसने फिफ्टी थाउजेंड वाली बात वैभव सर को अवेयर कराई थी कि मैं पचास हजार कमा लूंगा? कहने को ये इनडायरेक्ट या रिमोट लॉस है, यस और नो, बट क्या उसने ये बात पहले ये स्पेशल सर्कमस्टांसेस पार्टी को इन्फॉर्म किए थे? अगर किए थे तो ये कौन से लॉस में कवर हो जाएंगे दोस्तों बताओ? आप ये ले सकते हो कौन से डैमेज में बताओ? Special damage. I will give you one more example for this. बोलो जी क्लियर है? ए ने बी को एक कार टेन थाउजेंड में देनी थी, एक सामान गुड्स टेन थाउजेंड में देने थे, बी ने यही सी को ट्वेल्व थाउजेंड में देने थे। ए ने बी को जो टेन में देना था, बी ने दो हजार कमा के सी को कितने में बेचना था?
ट्वेल्व में। ए ने जब ये कॉन्ट्रैक्ट बी से किया तो बी ने बी ने कुछ नहीं बोला कि सर आपसे टेन में लेके आके सी को ट्वेल्व में दूँगा। ये बात ए, बी, बी ने किसको नहीं बताई दोस्तों? ए को। एन मौके पे ए ने मना कर दिया मैं नहीं दे पाऊँगा। ए ने बी को नहीं दिए तो बी ने सी को नहीं दिए। अब बी बोले सर आपने मुझे नहीं दिए ना, पता है मेरा दो हज़ार का ना लॉस हो गया क्योंकि आप मुझे नहीं दे पाए तो मैं आगे नहीं दे पाया। ये जो दो हज़ार का लॉस है ये एक तरह का इनडायरेक्ट या रिमोट लॉस है। अगर ये चाहिए तो मेरा डाउट स्पेशल डैमेजेस में आपको पहले ये बात इन्फॉर्म करनी पड़ेगी। क्या मेरे बच्चों क्लियर है स्पेशल डैमेज? आवाज नहीं आई। अगले नंबर पे कौन सा आता है? कमन फास्ट, विंडिक्टिव और एग्जेम्पलरी डैमेज। अब ये क्या है बच्चों बताना, विंडिक्टिव और एग्जेम्पलरी, ये बहुत हैवी अमाउंट ऑफ डैमेजेस होते हैं, बहुत ह्यूज। अबे नींद आ रही है तेरे को? हाँ आ गई सर, कह रहे नींद आ गई मेरे को तो आज। अबे नींद आ रही है भाई किसी और को भी? हाँ जी, मेरा डाउट विंडिक्टिव और एग्जेम्पलरी डैमेज। कमन फास्ट, पहले विंडिक्टिव की बात करते हैं। भाई ऑनलाइन वालों तुम्हारे चक्कर में फेस टू फेस वाले सो जाएँगे, आई एम सॉरी मैं ऑफ द कैमरा हो रहा हूँ। हाँ जी, ये फेस टू फेस वालों की बेचारों की बासियां छूट रही हैं। ऑनलाइन वालों तुम मेरे प्यारे हो, लेकिन उससे पहले भैया ये जो दूर दूर से आए हैं इन्हें थोड़ी ज़्यादा इज्जत मिलनी चाहिए, है कि नहीं है बच्चों? तुमने तो घर में बैठ के देखो, घर में बैठ के पढ़ने वालों का ना बड़ा रिस्क होता है। पढ़ने वाले पढ़ भी लेते हैं और सोने वाले एक तीसरी कैटेगरी के भी होते हैं जो निपटाते हैं कोर्स को। अब मेरे, मैं बता रहा हूँ तो मैं सच बता रहा हूँ, क्या होता है, मान लो आज की क्लास खत्म हुई, आज वो बच्चा क्लास नहीं लेगा, क्लास ऐप में आ जाएगी, डेढ़ घंटे की क्लास है, वो लगाएगा टू एक्स पेस को, डेढ़ घंटे को उसने नब्बे मिनट की क्लास को चालीस पैंतालीस मिनट में निपटा के खत्म करनी है। क्या ऐसा होता है ऑनलाइन में? ये निपटाने वाली बात है ना। मेरा पढ़ने वाले पढ़ लेते हैं, मैं, मैं मजाक नहीं कर रहा, बट मेरे को तो जितने मिलते हैं ना ऑनलाइन में, जितने मिलते हैं ऑनलाइन में, वो यही बात बोलते हैं, सर कितने घंटे का कोर्स है? मैं कहता हूँ बेटा डेढ़ सौ घंटे का कोर्स है। सीए फाइनल में कॉल आया, सर नया सिलेबस आया, लॉ की क्लास में कहा मिल जाएगी? बोला कितने की? मैं कहा बेटा दो सौ घंटे की। कह रहा कितने एक्स तक स्पीड है उसमें? यार मुझे ये बताओ, ये कौन सा फीचर क्वेश्चन हुआ पूछने वाला? मैंने कहा बेटा टू पॉइंट, कहता टू एक्स ही है बस। उसका सवाल था कि इससे भी थोड़ी टू पॉइंट टू तो करो, टू पॉइंट थ्री तो करो, आजकल आ रही है, है ना, टू एक्स तो सर सौ घंटे लग जाएँगे। वो पहले मैंने कहा आपने लॉ पहले पढ़ा हुआ है? नहीं सर। मैंने कहा बेटा तो दो सौ घंटे तो अरे कहाँ से दे देंगे, आर्टिकलशिप भी तो कर रहे हैं। मतलब ऑन, अच्छा मैं ये फेस टू फेस दो सौ घंटे की क्लास लूँगा तो बच्चे आएँगे मेरा, लेकिन उन्होंने वो बेचारे आएँगे जैसे मर्जी पढ़ेंगे आके, लेकिन ऑनलाइन में वो निपटाने का काम करते हैं। तो मुझे पर्सनली लगता है कि बच्चों को पढ़ाई एटलीस्ट या तो फेस टू फेस करो या लाइव करो, या तो फेस टू फेस या तो रिकॉर्डेड मत करो, because recorded में तुम लोग चीजों को निपटाने का कोशिश करते हो।
सर सुनते तो हैं सारी बात, टू एक्स पे सुन ली तो क्या हुआ, फिर मार्क्स पे टू एक्स पे ही आते हैं फिर। हाँ जी, सी आई, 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 मैंने एक प्लान और बनाया आज जब मैं आ रहा था सुबह। मैंने कहा यार एक ना जैसे अभी रिवीजन खत्म होती है इस वीक, ठीक है, सोगा में टाइम है अभी, सोगा हो गया खत्म, तो चलो नेक्स्ट वीक सोगा को रिवाइज कराएंगे। आई एम, मैंने एक चीज और कमी पकड़ी, तुम्हारी कमी मैं तुम्हें बता रहा हूं। अपन ऐसा क्यों ना करें कि एक तीन घंटे की क्वेश्चन मैराथन भी करें एक, जिसमें क्वेश्चन लिखने की प्रैक्टिस करें, पंद्रह बीस क्वेश्चन, बीस पच्चीस क्वेश्चन कि चलो लिखते हैं। देखो बीस क्वेश्चन हो करने तीन घंटे में हाथ टूट जाएगा, लेकिन हाँ जब अलग अलग तरह के मैं बीस क्वेश्चन छांट लूंगा, कुछ केस स्टडीज, कुछ डायरेक्ट, कुछ इनडायरेक्ट, है ना, कईयों में सिचुएशन जैसे एग्जाम में आई है, कोई पंद्रह बीस क्वेश्चन जो मुझे लगता है बहुत ज्यादा रेपिटेटिव एग्जाम के इंपॉर्टेंट नहीं कुछ होता भैया यहाँ पे, जो बहुत ज्यादा रेपिटेटिव है, उन्हें मैं एक को तीन घंटे की क्लास में लिखवा देता हूँ सबको, मेरे साथ साथ तुम भी लिखोगे, तुम्हें टाइम दूंगा, चलो लिखो फटाफट, इस बहाने तुम्हारी थोड़ी सी रिटर्न प्रैक्टिस हो जाएगी। क्या कहते हो, ऐसा कुछ करा जाए, ऐसी प्लानिंग करी जाए? क्लियर है? चलो let's, let's do this also. अब सवाल आया कौन सा डैमेज चल रहा था? Vindictive. Vindictive damage, vindictive damage बहुत हैवी अमाउंट ऑफ डैमेज होता है। ये इंडिया में मिलता ही सिर्फ दो केसेस में है, शादी से मना कर दो या गलती से किसी का चेक बाउंस कर दो, बस दो केसेस में। लड़के ने लड़की वालों को बोला शादी की तैयारियां हो गई। शादी को इंडिया में सोशल नहीं माना जाता, एक कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। हालांकि शादी सोशल ऑब्लिगेशन है, बट क्योंकि सोशल है तो एनफोर्सेबल नहीं होगी, सबको पता चैप्टर वन में। और शादी में क्या बहुत सारा पैसे का लेन देन होता है, सामान का लेन देन होता है, तो लॉ ने सही किया ना, इसको क्या बना दिया? Contract. It is a contract. अगर शादी में कुछ गलती होती है, गड़बड़ होती है, इट इज एनफोर्सेबल। आप कोर्ट में, आप सोचो ना, डाइवोर्स भी तो होता है ना, सुनवाई होती है। अगर ये सोशल होता कमन फास्ट तो सुनवाई ना होती। क्लियर? तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ मैरिज। अब हुआ क्या, लड़के ने लड़की वालों को बोला शादी के लिए, सबको सारी तैयारियां होगी, एन मौके पे लड़का मुकर गया। मेरा डाउट, मुकरियो मत लड़के, नहीं तो तेरे पे कौन से डैमेज लग जाएंगे? Vindictive damage. Vindictive damage बहुत मोटे अमाउंट के होंगे, ये कोई कैलकुलेटिव नहीं होते, ये तो सामने वाले की फीलिंग्स को देखा जाएगा। लड़के ने मना किया, लड़की की क्या फीलिंग्स होंगी सोचिए, वो बेचारी दुखी होगी, दुखी होगी। अब जज साहब बोलेंगे अरे भैया ये तो लड़की हमारे, हमारा हिंदुस्तान कल्चर है, ऐन मौके पे मना कर रहे हो, दुनिया को लगेगा इस लड़की में कोई खोट होगा, ये तो बड़ा गलत काम कर दिया भाई लड़के बोलो तुमने, तुम्हें एक करोड़ या दो करोड़ देना पड़ेगा। मेरा डाउट, जज साहब ऐसे ही बोलते थे एक या दो करोड़ देना पड़ेगा, ताकि लड़की वालों को भी लगे एक करोड़ मिल गया, चलो फिर तो ठीक है, लड़की भी अंदर से कह रही यस मजा ही आ गया इसमें तो। क्लियर है? तो ये मिलते ही सिर्फ कब है, जब शादी के कॉन्ट्रैक्ट में ब्रीच हो, पहला केस। और दूसरा केस, किसी का चेक गलती से बाउंस हो जाए। अब सपोज करो सपोज करो किसी का चेक गलती से बाउंस हो जाए, नेगोशिएबल में पढ़ोगे, मैं बता देता हूं आपको। सपोज करो एक बच्चा मेरे लिए चॉकलेट लेकर आया, मैंने कहा thank you बेटा चॉकलेट लाया, कहता सौ रुपए की है। मैं बड़ा बदतमीज बच्चा है, कह रहा सौ रुपए दे दो। मेरे पास कैश नहीं था, यूपीआई नहीं था, मैंने चेकबुक से चेक काटा, सौ रुपए का दे दिया। ध्यान से सुनना, सौ रुपए का चेक काटा, पीएनबी बैंक में मेरा अकाउंट है, मैंने चेक काट के दे दिया। मेरा बैंक वालों ने लापरवाही क्या करी मुझे नहीं पता, बैंक ने चेक बाउंस मार दिया। कहते हैं अशमीत के अकाउंट में सौ रुपए नहीं है। अभी बच्चे ने क्लास में फैला दिया, भाई सौ रुपए भी नहीं है इनके अकाउंट में। तो मेरा सारे बच्चे एक दूसरे को कह रहे हैं हाय हाय कैसे लिच्चड़ से है ना, सौ रुपए भी नहीं होते अकाउंट में। मैं क्लास में आया, एक बच्चा आया, कहता सर ये लो सौ रुपये रख लो। मैंने कहा किस बात की, कह रहा अकाउंट में पैसे तो रख लिया करो, बेइज्जती कराते हो। उधर से बाबा सर का फोन आ गया, you not having any money in your account. मैंने कहा हाय हाय इतनी बेइज्जती। स्टाफ वाले कह रहे हैं सर हमसे लेके रख लिया करो आप थोड़े से पैसे। हाय हाय सारे बंदे बेइज्जती कर रहे हैं भाई साहब। मैं बैंक गया, मैंने कहा बैंक मेरा चेक बाउंस हुआ। बैंक कहता जी सर। मैंने कहा क्यों बाउंस किया? कहता भाई साहब बाय मिस्टेक हो गया। मैं तू तो कह रहा बाय मिस्टेक हो गया, मेरी इज्जत का क्या? अगेन इज्जत गई तो कौन सा डैमेज मिलेंगे? विंडिक्टिव डैमेज। यहाँ पे जज साहब कहेंगे अरे कितने का चेक था? मैंने कहा सौ। Smaller the amount of cheque larger would be the damages. कहते सौ रुपए का चेक था। मैंने कहा सर सौ रुपए कोई बंदा आपको मेरे को देख के लग रहा है मेरे अकाउंट में सौ रुपए नहीं होगा। जज बोला अरे सॉरी, इनको हंड्रेड टाइम्स दे दो। सौ का हंड्रेड टाइम्स कितना होता है? वन लाख। मैंने कहा सर नहीं, मेरा नहीं चलेगा, एक लाख में मैंने तो बच्चे मेरा मजाक बहुत उड़ा रहे हैं। कहते चलो फिर आप एक काम करो टेन लाख ले लो, सौ रुपए के चेक पे ten lakh. Can you imagine ten lakh? मैं टेन लाख ले रहा हूं, मेरी बात सुनना, अगर अंबानी का सौ रुपए का चेक गलती से बाउंस हो जाए, सोच के देखना, सौ रुपए का चेक किसका बाउंस? अंबानी का बाउंस हो जाए, वो एक लाख या दस लाख नहीं लेगा, वो कई करोड़ों में लेगा, क्योंकि उसकी गुडविल मेरे से बहुत ज्यादा है। क्या मैं ठीक बोल रहा हूं? जिसकी जितनी ज्यादा, नहीं इसको ऐसे नहीं बोलना चाहिए smaller the amount of cheque larger would be the damage, इसको ऐसे बोलना चाहिए larger the amount of बेइज्जती लार्जर वुड बी the damage, या ऐसे बोलते हैं smaller the amount of cheque larger would be the बेइज्जती, so larger would be the damages. क्या बात क्लियर है? ये कौन से डैमेज निपट गए? विंडिक्टिव मिलते ही दो केसेस में है। बोलो जी क्लियर है? आवाज नहीं आई? मेरा नेक्स्ट सवाल, कौन से डैमेज का नाम दिख रहा है? Nominal damage. अब ये नॉमिनल डैमेज कौन से हैं? नाम के डैमेज। कोई लॉस हुआ ही नहीं तुम्हारा, मेरा तुम्हारा कोई लॉस हुआ ही नहीं। तुमने बाबा सर को बोला हमें पढ़ा दो, उन्होंने कहा थर्टी थाउजेंड फीस लगेगी, तुमने कहा सर थर्टी थाउजेंड दे देंगे, एंड मौके पे बाबा सर ने मना कर दिया। तुमने कहीं और से क्लासेस ले ली, तुम्हें जहां से क्लासेस ली वहां भी थर्टी थाउजेंड की मिल गई, तुम्हारा लॉस कितने का हुआ?
लॉस तो कुछ भी नहीं हुआ, टाइम भी वेस्ट नहीं हुआ तुम्हारा कुछ भी, तुमने फिर भी केस ठोक दिया। जज साहब ने कहा बेटा क्या हुआ? बोला इन्होंने मेरे साथ ब्रीच किया। बाबा सर बोले आई एम सॉरी। जज साहब बोले बेटा लॉस बताओ कितने का हुआ? लॉस तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन कुछ तो दिलवाओ, ब्रीच तो हुआ है, कुछ तो दिलवाओ, ब्रीच तो हुआ है। This is called nominal damage. Nominal का हिंदी है यहाँ पे नाम के डैमेज। एक्चुअल में तुम्हारा कोई लॉस नहीं है, बस तुम्हें थोड़े से पैसे दिलवाए जाएंगे क्योंकि तुम्हारे साथ ब्रीच हुआ। क्या बात क्लियर? नॉमिनल समझ आ गए? नॉमिनल के बाद अगला नंबर पे कौन सा डैमेज आया? आई रिपीट, कौन सा है? नॉमिनल के बाद प्रीफिक्स डैमेज है। आवाज नहीं आई? या डिटोरिएशन वाला नहीं है पहले? कौन सा है डैमेज बाय? जरा थोड़ा सा मुझे पढ़ के सुनाओ, मुझे सुनाई नहीं दे रहा। भाई साहब आप पढ़ दो जरा, पढ़ दो बोर्ड पे से क्या लिखा है। Damages for, damages for deterioration caused by, अब इसका क्या मतलब है? Caused by delay. Deterioration का मतलब चीज खराब हो रही है। क्यों खराब हो रही है? क्योंकि बंदा क्या कर रहा है बच्चों? डिले कर रहे हैं। In case of deterioration caused to goods by delay, damages can be recovered from carrier even without. सोचिए दिल्ली से मुंबई ट्रक पे माल भेजा, एप्पल से हफ्ता ठीक रहते हैं, उसके बाद खराब होने शुरू हो जाते हैं। ट्रक वाला बोला एक हफ्ते में एप्पल मुंबई पहुंच जाएंगे, लेकिन ट्रक वाले ने लेट कर दिया, एक हफ्ते की जगह 20 दिन में एप्पल मुंबई पहुंचाए। मेरा डाउट, 13 दिन लेट हो गए एप्पल, एप्पल थोड़े से खराब होने शुरू हो गए। क्या can we recover this damages from truck वाला? बट हमने उसको ये बात पहले नहीं बताई थी। लॉ कहता है even without line, last line पढ़ो, इवन विदाउट इन्फॉर्मिंग हिम। अगर आपने उसको नहीं भी बताया था, क्या ये कॉमन सेंस है कि जितना लेट होगा चीज खराब होगी, खराब होगी तो उसको डैमेजेस देने पड़ेंगे। क्या मेरे बच्चों क्लियर है? इसको मैच करके देखो, जो बच्चे पिछली क्लासेस में बैठे थे याद करो, time is the essence of contract, क्योंकि जितना लेट होता जाएगा चीज उतनी खराब, तो उससे मैच कर रहा, कॉन्ट्रडिक्शन नहीं आ रहा कंसेप्ट में। क्या बात क्लियर है? तो ये वाला डैमेज आपको समझ आया, कैरियर से रिकवर कर सकते हो। लास्ट डैमेज का नाम पढ़ो, कौन सा डैमेज आया? Prefix damage. प्रीफिक्स का हिंदी होता है पहले से तय कर लो। Prefix damage, prefix damage is of two types. पहला नंबर पे कौन सा आता है? Liquidating damages. अब ये क्या है लिक्विडेटेड? लिक्विडेटेड डैमेजेस का मतलब तुमने कॉन्ट्रैक्ट के स्टार्टिंग में कैलकुलेशंस कर ली। एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल मेरा, तुमने मुझे कहा हम गुड्स बना के 10 दिन में दे देंगे, मैंने कहा 10 दिन में दे दोगे ठीक है, ना दिए तो अगर आपने मुझे दस दिन में सामान बना के नहीं दिया तो? तुमने कहा फिर क्या करोगे? मैंने कहा देखो तुमने अगर दस दिन में नहीं दे पाए तो ब्रीच हो जाएगा मेरा, मैं तुमसे पर डे कुछ अमाउंट रिकवर करूंगा, ले-, जितना लेट करोगे उतने दिन का मुझे क्या दोगे, कुछ डैमेजेस दोगे पर डे। तुमने बोला कितने डैमेजेस? मैंने कहा रुको एक मिनट, तुम अगर मुझे गुड्स बना के नहीं दोगे तो मेरा रोज का जो लॉजिकल लॉस है, मैंने हिसाब लगाया लॉजिकल लॉस मेरा रोज का दो सौ रुपए पर डे है। मैंने तुम्हें बोला जितने दिन लेट होगा दस दिन के बाद तुम्हें मुझे टू हंड्रेड पर डे देना पड़ेगा। तो मैं लॉजिकली समझाया कि दो सौ कैसे निकला। मेरी बात समझना, आर्ट, ये कोई आर्टिफिशियल अमाउंट नहीं है दो सौ दे देना। This was मान लो मेरी कोई लॉजिकल कैलकुलेशन थी कि देखो तुम अगर दस दिन में मुझे नहीं दे पाए, I repeat, ये बेस्ट एग्जांपल और अच्छा एग्जांपल याद आ गया सेम लाइक कंसेप्ट पे। तुमने बोला कोर्स कब खत्म होगा, मैंने कहा सपोज हमारा कोर्स तीस अप्रैल को खत्म हो जाएगा। तुमने कहा ना हुआ तो? मैंने कहा देख बेटा अगर मई, मई में दो चार दिन लेट हो जाएगा। तुमने कहा देखो सर तीस अप्रैल को मुझे पीजी खाली करना है अपना। मैंने कहा अच्छा पीजी खाली करना है? बोला हाँ सर, अगर तीस से लेट हो गया मेरा पीजी वाला मुझसे रोज के टू हंड्रेड रुपीज लेगा जितने दिन मैं पीजी में रहूंगा। तो सर वो तो आपकी वजह से मेरा लॉस होगा क्योंकि मैं तो तीस तारीख को खाली, और मेरा दो सौ रुपये पीजी का रेट होगा, सौ रुपये मेरे कपड़े धुलवाने के, खाने खाने का सौ रुपये, कपड़े धुलवाने का सौ रुपया, और पचास रुपये मेरे आने जाने का, साढ़े चार सौ रुपये पर डे मैं आपसे लूंगा अगर तीस अप्रैल को कोर्स जितना लेट होगा। अब ये साढ़े चार सौ तुक्का है या लॉजिकल कैलकुलेशन है? इसको बोलेंगे liquidated damages. Liquidated damages are those damages which party पहले ही कैलकुलेट कर लेती है। क्या बात क्लियर? क्या ये रिकवर हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, कोई मना ही नहीं है। क्लियर है लिक्विडेटेड डैमेजेस? अब इसके साथ एक और वर्ड है पेनल्टी। पेनल्टी, पेनल्टी भी बिल्कुल सेम है लिक्विडेटेड डैमेजेस की छोटी बहन। मैंने आपको बोला, तुमने बोला सर कोर्स कब खत्म होगा? मैंने कहा तीस अप्रैल को। तुमने बोला सर तीस को खत्म ना हुआ तो? मैंने कहा यार नहीं हुआ तो। तुमने बोला सर तीस को खत्म नहीं हुआ, मुझे रोज का पांच हजार पर डे चाहिए। मैंने कहा पांच हजार पर डे? तुमने कहा नहीं बस पांच हजार पर डे लेंगे। कोई लॉजिकल कैलकुलेशन है या कोई लॉजिक नहीं है? वैसे एक फिगर बोल दी पांच हजार पर डे लेंगे। अगर तुमने एक इलॉजिकल से फिगर बोल दी इतना हम लेंगे, इसको क्या बोलेंगे बच्चों बताओ? पेनल्टी। आवाज नहीं आई। एक पिद्दू सा डिफरेंस है लिक्विडेटेड डैमेजेस और पेनल्टी में। लिक्विडेटेड डैमेजेस लॉजिकल कैलकुलेटिव होती हैं और पेनल्टी एक इलॉजिकल होती है। अब आप आराम से बताना, आपको लिक्विडेटेड डैमेजेस और पेनल्टी में डिफरेंस क्लियर है? अब मैं आपके साथ कुछ पढ़ना चाहूंगा, सब बच्चे बोर्ड पे देखना, या इंडियन और इंग्लिश लॉ में थोड़ा फर्क है। पहले हम इंग्लिश लॉ पढ़ते हैं। मेरा डाउट, सब बच्चे बोर्ड पे देख के बताना, English law, if the sum fixed in the contract represents a genuine pre-estimate by the party of the loss which would be caused by future breach of contract, it is a, इसमें एक लाइन अंडरलाइन करने वाली थी, genuine pre-estimate. What do you mean by the word genuine pre-estimate?
जेन्युइनली एस्टिमेट किया गया, तुक्काबाजी नहीं है। क्या बात क्लियर? अगला पढ़िएगा, but where the sum fixed in the contract is unreasonable and is used to force the other party to perform the contract, it is called a. इन दोनों की डेफिनेशन में सिर्फ एक ही वर्ड का फर्क है। जल्दी बोलो क्या वर्ड है? यहां पे क्या वर्ड है और यहां पे क्या वर्ड है? ये डिफरेंस है इन दोनों वर्ड्स में। किन दो वर्ड्स में? लिक्विडेटेड डैमेजेस और पेनल्टी। क्या बात क्लियर? मेरा डाउट, अब लाइन पढ़िएगा। Yes, such a clause is disregarded. English law कहता है ऐसे क्लॉज को डिसरिगार्ड कर देंगे। कौन से क्लॉज को? लिक्विडेटेड डैमेज वाले क्लॉज को या पेनल्टी वाले क्लॉज को? Uninjured party can't recover more than the actual loss. Example, तुम अगर रोज कोर्स लेट हो रहा था, तुम्हारा एक्चुअल लॉस कितना था? साढ़े चार सौ, और तुमने पेनल्टी फिक्स कर रखी थी पांच हजार रोज की, तो इंग्लिश लॉ क्या कहता है, पांच हजार मिलेगा या साढ़े चार सौ ही मिलेंगे? साढ़े चार सौ ही मिलेंगे। क्या बात क्लियर है? मेरा डाउट, अब आगे हम, क्या इंग्लिश लॉ की बात क्लियर है? इंग्लिश लॉ कहता है एक्चुअल लॉस से ज्यादा नहीं मिलेगा। आपने जो मर्जी फिक्स कर रखा हो, जितना आपका एक्चुअल लॉस है आपको बस वही मिलेगा। अब किसकी बात करते हैं? हमारे इंडियन लॉ की। मेरा doubt, section 74 of the contract lays down if party have what the damages will the court will be, the court will never allow more, but the court may allow less. इसके इंटरप्रिटेशन देना, कहता पार्टीज ने अगर फिक्स कर दिया डैमेज, ध्यान से सुनना, पार्टीज ने अगर डैमेज है तो कोर्ट उससे ज्यादा तो नहीं दिलवाएगा, बट उससे कम दिलवा सकता है। मेरा डाउट, इसके इंटरप्रिटेशन निकालना दोस्तों, अगर पार्टी ने बोला रोज का पांच हजार चाहिए, कमन फास्ट, तो कोर्ट फास्ट फास्ट पांच से ऊपर तो नहीं दिलवाएगा। अगर कोर्ट को लगता है पांच बहुत ज्यादा है तो उससे कम करवा दे। क्या बात क्लियर? आई रिपीट, मेरा डाउट, इंग्लिश लॉ में क्या बोला, मुझे इंग्लिश से ज्यादा, सॉरी इंडियन से ज्यादा इंग्लिश अच्छा लगा। कोई बच्चा बताएगा इंग्लिश में क्या था? एक्चुअल लॉ से ज्यादा नहीं मिलेगा आपको। क्या बात क्लियर? लेकिन इंडियन लॉ क्या बोलते हैं? जो कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन होगा उससे ज्यादा नहीं मिलेगा, उससे कम मिल। कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन को इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हो? इंपॉर्टेंस किसको देनी चाहिए? इंग्लिश लॉ, इंडियन लॉस को भी, एक्चुअल लॉस को। क्या बात क्लियर? अब मैं फिर से बोलता हूं, अगर हमने कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया पांच हजार पर डे लेंगे, क्या कोर्ट दिलवाएगा या दिलवा सकता है? दिलवा सकता है। क्या उससे ज्यादा भी दिलवा सकता है या उससे कम दिलवाएगा? कम दिलवा सकता है। क्या बात क्लियर? ज्यादा तो नहीं दिलवाएगा। अब मैं तुम्हें एक रियल लाइफ का एग्जांपल देता हूं, सब बच्चे बताओ, अगर तुम किसी को अपना प्रॉपर्टी बेचते हो और उससे बयाना लेते हो, सुना हिंदी में वर्ड एडवांस लेते हो, मान लो दो करोड़ की प्रॉपर्टी है, मैंने पच्चीस लाख बयाना ले लिया, मैं अपनी प्रॉपर्टी तुम्हें दो करोड़ में दूंगा, तुमने मुझे एडवांस कितने पैसे दे दिए?
आमतौर पे हमारे इंडिया में एक प्रैक्टिस है, अगर मैंने बयाना ले लिया और मैं तुम्हें कल को मकान नहीं देता, मेरी इंटेंशन गलत हो गई, ब्रीच कर दूं, तो मुझे तुम्हारा बयाना डबल वापस करना पड़ेगा। 25 लिया है, सब बच्चे बताओ क्या 25 का 50 देना पड़ेगा? ये कोई प्री एस्टिमेटेड है या बड़ा इलॉजिकल है? जितना लिया उसका डबल वापस करना पड़ेगा ब्रीच के केस में। मुझे लगता है ये बहुत इलॉजिकल है। क्या कोर्ट दिलवाएंगे? इंग्लिश की बात करते हैं पहले, पहले इंग्लिश की बात। इंग्लिश कहेगा अबे ओए वो मकान नहीं दे रहा, तेरा एक्चुअल लॉस कितना हुआ, ले ले चल, डबल लेगा चल। इंडियन लॉ क्या कहती है? इंडियन लॉ 25 भी दिलवा सकते हैं, उससे कम भी दिलवा सकते हैं। क्या बात क्लियर? मेरा डाउट, लेकिन एक एक्सेप्शन है इंडिया में भी। सरकार को दी गई गारंटी में जो पेनल्टी लिखी होगी कोर्ट वो पूरी दिलवाएगा। मतलब एक कॉन्ट्रैक्टर ने सरकार को बोला मैं ये सड़क बना दूंगा, इस रोड पे जो सड़क है मैं 30 मार्च तक बना दूंगा, नहीं तो मैं रोज का 2 लाख पेनल्टी दूंगा। कॉन्ट्रैक्टर ने गारंटी किसको दी? सरकार को। अब क्या होगा बच्चों जरा बताना। यस, मेरा डाउट, लाइन पढ़ना जरा। अगर आपने सरकार को गारंटी यानी बॉन्ड दिया है, चाहे सेंटर को चाहे स्टेट गवर्नमेंट को, कि मैं पब्लिक ड्यूटी सड़क बना दूंगा, क्या बात क्लियर? और बाद में आपने इसका क्या कर दिया, तो जितना आपने बोला है आपको सारा देना पड़ेगा सरकार को, चाहे वो कितना भी अनरीजनेबल है, आपको सारा देना पड़ेगा। क्या बच्चों बात क्लियर है? यहां पे हमने डैमेजेस को फिनिश कर दिया, बोलो जी क्लियर। अब डैमेजेस के बाद हमारे सामने थर्ड आएगी। फर्स्ट हो गया रिसेशन, सेकंड हो गया डैमेज, थर्ड कौन सा आया? Specific performance. ये मैंने पहले भी समझाया है, कोई बच्चा याद कराएगा? स्पेसिफिक परफॉर्मेंस, देखो दो परफॉर्मेंस सिखाई हैं, एक्चुअल परफॉर्मेंस, अटेम्प्टेड परफॉर्मेंस, तीसरी भी कंपैरिजन के लिए रख लो साथ में, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। सब बच्चे बताओ एक्चुअल परफॉर्मेंस में परफॉर्मेंस देते हैं या दे दी? एक्चुअल में परफॉर्मेंस दे दी, अटेम्प्टेड में ट्राई किया देने का, सामने वाले ने लेने से मना कर दिया। एक्चुअल और एंटिसिपेटरी में दोनों में एक बात कॉमन थी, एक्चुअल और एंटिसिपेटरी में प्रोमिसर अपनी मर्जी से परफॉर्म करता है। आवाज नहीं आई? प्रोमिसर कौन कौन सी में? एक्चुअल में और स्पेसिफिक में ऐसा नहीं होता। स्पेसिफिक में कोर्ट आपको फोर्स करता है परफॉर्म करने को। दोबारा, स्पेसिफिक में आप अपने मन से परफॉर्म नहीं करते, बल्कि कौन फोर्स करता है आपको परफॉर्म करने के लिए? कोर्ट। एग्जाम्पल देना दोस्तों, मैंने तुम्हें बोला था मैं तुम्हें अपनी गाड़ी बेचूंगा, मेरी कार रेयर है, ऐसी कारें नहीं मिलती मार्केट में, एन मौके पे मैंने मना कर दिया। तुमने कोर्ट को बोला सर Ashmeet Singh परफॉर्म नहीं कर रहा, प्लीज उसे स्पेसिफाई करो कि वो परफॉर्म करे। कोर्ट बोला अरे Ashmeet Singh कौन सी कार है? मैंने कहा सर एक 50 साल पुरानी कार है, रेयर है। बोला अरे भाई ये बंदा मांग रहा है तुम्हें देनी पड़ेगी। मैंने कहा सर मैं नहीं देना चाहता। जज बोला मैं कह रहा हूं देने को। किसके कहने पे परफॉर्म हो रहा है? कोर्ट के। जब कोर्ट के कहने पे परफॉर्म करना पड़े, आप अपनी मर्जी से परफॉर्म नहीं कर रहे, तो उसे कौन सी परफॉर्मेंस बोलते हैं?
I repeat, specific. Vaibhav sir ने बोला मैं पढ़ाऊंगा, एन मौके पे मुकर गए। तुमने कोर्ट को बोला नहीं सर हमें डैमेजेस नहीं चाहिए, इनको बोलो परफॉर्म करें, हमें पढ़ाएं। इसको बोलते हैं स्पेसिफिक। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए दो बातें ध्यान रखना। पहला, अगर सामने वाला मना कर दे मुझे डैमेजेस नहीं चाहिए, मुझे यही चीज चाहिए, यही परफॉर्मेंस चाहिए, तो मिलेगी, मिलेगी अगर चीज रेयर होगी तभी। अगर प्रोडक्ट, सब बच्चे, मैंने तुम्हें मारुति ऑल्टो कार देने का प्रॉमिस किया, एन मौके पे मुकर गया, तुमने कहा सर हमें यही कार चाहिए। जज बोला अबे क्यों परेशान कर रहा है, ऐसी मार्केट में भी तो कारें मिलती है, ले ले, जो लॉस होगा हम तेरे को एक्चुअल लॉस दिलवा देंगे तेरा। क्या बात क्लियर? नहीं मिलेगी आपको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। बट अगर कार सौ साल पुरानी कोई विंटेज कार होगी, रेयर कार है, क्या कोर्ट मुझे फोर्स करेगा अरे अश्मित प्रॉमिस किया तो देना पड़ेगा? ये मिलता ही तब है जब गुड्स क्या होते हैं दोस्तों, रेयर। कोर्ट कहता है परफॉर्म करने को, इसलिए हम परफॉर्म करते हैं। बोलो जी क्लियर है? आवाज नहीं आई। अगली हेडिंग पे चलिएगा, क्या आया? स्यूट फॉर, अब इंजंक्शन का मतलब क्या है सब बच्चे देखना बोर्ड पे। स्यूट फॉर इंजंक्शन, बच्चे इंजंक्शन का मतलब होता है किसी को रोकना। स्यूट फॉर इंजंक्शन, किसी को काम करने से रोकना। सब बच्चे बताओ बोर्ड पे देख के, तुमने मेरे से कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने तुमसे कॉन्ट्रैक्ट किया, मान लो ये वाली बिल्डिंग मेरी है, साथ वाली बिल्डिंग तुम्हारी है, हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि ये जो बीच का रास्ता है दोनों बिल्डिंगों के, इसमें ना तो तुम कुछ कंस्ट्रक्शन करोगे ना मैं कुछ कंस्ट्रक्शन करूंगा, वो कॉमन पार्किंग एरिया रहेगा। क्या बात क्लियर? वो कॉमन, तुमने कहा ठीक है जी कॉन्ट्रैक्ट हो गया। थोड़े दिनों बाद, दो तीन साल बाद तुमने वहां पे कंस्ट्रक्शन करनी शुरू कर दी। मैंने तुम्हें बोला यार दिख तेरे मेरे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, तू ये गलत कर रहा है। तुमने कहा मैं तो करूंगा। सब बच्चे बताओ, बंदा कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को मान रहा है या नहीं मान रहा? तो तुम क्या चाहते हो? आराम से सोचना। तुम लॉस के डैमेजेस मांगते हो, लॉजिकली बताओ, या तुम फिलहाल कोर्ट को ये बोलोगे सर ये जो बातें कॉन्ट्रैक्ट में लिखी थी उनको नहीं मान रहा, प्लीज इसको गलत काम करने से रोको, प्लीज इसको गलत काम करने से रोको, ये जो कंस्ट्रक्शन यहां कर रहे हैं इसको वो करने से रोको। इंजंक्शन का मतलब ही है जब तुम्हें लगे पार्टी कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर रही है उसे ब्रीच करने से रोक दो, that is called injunction. Injunction में तुम्हें पैसे कुछ नहीं मिलेंगे, बट तुम सामने वाली पार्टी को गलत काम करने से रुकवा दोगे। क्या बात क्लियर है? इंजंक्शन मींस किसी को काम करने देना या काम करने से रोकना। बिल्कुल ठीक बात है, आपको इंजंक्शन का मतलब क्लियर है। मेरा डाउट, इंजंक्शन के बाद अगला नाम किसका आता है, कोई बच्चा बताएगा? क्वांटम मैरिट। कोई बच्चा जल्दी से बताएगा क्वांटम मैरिट क्या था?
नहीं सुना लैटिन भाषा का वर्ड? क्वांटम मेरिट का मतलब होता है अरे भाई जो किया उसके पैसे ही दे दो। सब बच्चे बोर्ड पे देखो, क्वांटम मेरिट का मतलब जितना किया उसी के पैसे दे दो। तुमने एक कॉन्ट्रैक्टर को बुलाया, बोला मेरे घर में मार्बल लगा दे। उसने कहा ठीक है जी, सौ रुपए फिट के हिसाब से मैं मार्बल लगाऊँगा। उसने सौ फिट माल, पाँच सौ फिट जगह थी जिसमें मार्बल लगाना था, उसने सौ फिट लगा दिया। तुम्हें उसका काम पसंद नहीं आया, तुमने कहा यहीं कैंसिल कर कॉन्ट्रैक्ट को, खत्म तेरा मेरा कॉन्ट्रैक्ट, चल निकल। तो वो क्या बोलता है सब बच्चे बताओ, बाबूजी जितना किया उसके पैसे तो दे दो। तुम कहते मैं नहीं दूँगा, तो तुम गलत कर रहे हो, ब्रीच तुम कर रहे हो। क्या वो कोर्ट को ये बोलेगा सर इन्हें बोलो मेरे से पूरी टाइल लगवाए, या वो ये बोलेगा सर जो मैंने लगाया मुझे उसके पैसे तो दिलवा दो, जो मैंने लगवाया मुझे उसके पैसे तो दिलवाओ। That is called come on fast quantum merit. जितना किया है उसके तो दे दो। क्या मेरे बच्चों वर्ड समझ आया? हाँ जी, क्वांटम मेरिट का मतलब क्या है? Quantum merit that is as much as the has, ध्यान से, डिजर्व्ड। मेरा डाउट, मेरे कुछ एग्जाम्पल है, सब बच्चे देखना। अगर एग्रीमेंट वॉइड हो गया या कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया, चाहे एग्रीमेंट वॉइड हो चाहे कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो, अगर तुमने कुछ कर दिया तो तुम सामने वाले से क्या एक्सपेक्ट करोगे? भाई जो किया है उसके पैसे तो दे। अब तुमने गुलाब जामुन सोच के लड्डू खा लिया, तुमने कहा ओ शिट ये तो एग्रीमेंट ही वॉइड है, मैंने गलत खा लिया। तो मैं क्या बोलूँगा, अरे भाई खा लिया कोई बात नहीं, जो खाया उसके पैसे तो दे दो। तुमने कहा पर गलत खा लिया, मैंने कहा मैं मानता हूँ एग्रीमेंट वॉइड है, लेकिन एग्जाम्पल तो मैंने तुम्हें कॉटन देने का प्रॉमिस किया था, दो, दो लेटर से मुझे कॉटन को मेजर करने का टूल नहीं पता, कोई बताएगा कॉटन को कैसे मेजर किया जाता है? किलो में थोड़ी होती है कॉटन, किलो में ही होती है। चलो लेट्स से कॉटन किलो में ही होती है। मैंने तुम्हें बोला मैं तुम्हें सौ किलो कॉटन दूँगा, मैंने तुम्हें दस किलो कॉटन भेज दी, अचानक कॉटन बैन हो गई, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है। अब जो दस किलो भेजी है उसके तो पैसे दे दो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो चाहे एग्रीमेंट वॉइड हो। सेकंड, अगर मैंने कोई चीज ग्रेशियसली तुम्हारे लिए किया, नहीं ग्रेशियसली नहीं नॉन ग्रेशियसली किया, मैंने तुम्हें चॉकलेट, मैं तुम्हारे लिए आ, चार चॉकलेट लाया, मैंने तुम्हें, तुम मेरे लिए चार चॉकलेट लाए, सर बेल्जियम से लाया हूं, मैंने कहा वाओ, बोला सर खा के देखो कैसी है, मैंने कहा मेरे लिए गिफ्ट है, बोला नहीं सर गिफ्ट नहीं है, खा लो कोई बात नहीं। ट्वेंटी डॉलर की ईच है, चार है, अस्सी डॉलर की हो गई। मेरा डाउट, मैंने आधी एक खा ली, एक, एक ऑलमोस्ट एक चॉकलेट खा ली, मैंने कहा बस भाई मैं और नहीं खा रहा, बहुत महँगी है ले जा। कहता चलो एक तो खा ली ना, कमन फास्ट, उसके बीस डॉलर तो दे दो, क्योंकि मैंने ग्रेशियसली थोड़ी ना खिलाई है, मैंने तो नॉन ग्रेशियसली खिलाई। क्या मेरे बच्चों पॉइंट समझ आया? मेरा डाउट, सब बच्चे देखो, अगर हमारे बीच में यस कॉन्ट्रैक्ट है लेकिन रेम्यूनरेशन की कोई बात नहीं हुई, अगर हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ लेकिन किसकी बात नहीं हुई, सपोज मेरी वॉच खराब हो गई, मैं ठीक कराने दुकानदार के पास गया, पैसों की बात नहीं हुई, उसने वॉच ठीक कर दी, मैंने कहा भाई साहब कितने पैसे, कह रहा बीस हजार। मैं दिमाग खराब है, बीस हजार, दस हजार की तो घड़ी है। कह रहा भाई साहब मैं मजाक कर रहा था, कॉन्ट्रैक्ट में तो पैसों की बात हुई नहीं, आप, मैंने घड़ी में सेल डाला, दो सौ रुपये का सेल है, आप दे दो, मैं बीस हजार नहीं मांग रहा, बट जो दो सौ रुपये का सेल डाला है वो तो दो। यानी क्या मैं बोल सकता हूं, अगर कॉन्ट्रैक्ट में पैसों की बात नहीं हुई लेकिन फिर भी जो लॉजिकल मनी बनती है वो तो देनी पड़ेगी। क्या मेरे बच्चों को ये वाला पॉइंट क्लियर है? मेरा डाउट सब बच्चे देखना, अगर एक पार्टी कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म नहीं करती, when one party abandons or refuse the contract, contractors party must pay for that part. मेरा डाउट सब बच्चे बोर्ड पे देखो, जितना पार्ट हो गया उसके पैसे दे दो। डिविजिबल वर्ड समझते हो, डिविजिबल पांच सौ फीट में सौ फीट टाइल लग गई है, चार सौ फीट में नहीं लगवा रहे, मत लगवाओ, सौ फीट में लगाइए, अलग हो सकता है ना, मुझे पांच सौ फीट के पैसे मत दो लेकिन सौ फीट के तो दो। क्लियर? और अच्छा एग्जाम्पल टू, अगर इनडिविजिबल होता, तुमने पांच सौ फीट में टाइल लग, मैंने पांच सौ फीट में टाइल लगा दी, बहुत गंदी टाइल लगाई, तुमने कहा था सौ रुपए फीट दूंगा, पांच सौ फीट टाइल लगा दो, सौ इंटू पांच सौ पचास हजार दूंगा, मैंने टाइल सौ पांच सौ फीट पूरी लगा दी, मेरा डाउट, लेकिन बेकार टाइल लगाई, तो भी क्या मैं बोलूंगा सर मैंने टाइल सारी लगा दी, पूरे पैसे मत दो, कमन फास्ट जो रेट था वो वाला मत रेट मत दो, बट लगी तो सारे में है, कुछ तो दो। आवाज नहीं आई? देखो लाइन पढ़ना मेरे साथ, अगर डिविजिबल है, डिविजिबल में उस सौ फीट वाला एग्जाम्पल दिमाग में रखो, आगे पढ़ो। अगर इनडिविजिबल है, for a lump sum is completely perform but badly, तो मेरा डाउट पार्टी पे कर दे, कुछ पैसा उसमें से क्या कर ले दोस्तों, पचास हजार बनते हैं पांच सौ फीट माल एरिया के, आप उसमें दस बीस हजार काट लो, तीस हजार दे दो मुझे बस। क्लियर? तो क्वांटम मेरिट कुछ पार्ट के पैसे लेने की बात होती है, जितना किया उसके तो दे दो। I hope आपको क्लियर है। मेरा ला, लास्ट सवाल बच्चे सेवेंटी फाइव पढ़िएगा, party rightfully rescinding the contract entitled to compensation. मेरा डाउट सब बच्चे बोर्ड पे देख के बताओ, हलवाई को हमने बोला था हमारे घर पे आके खाना बना दियो, सामान लाके नहीं दिया, कहता सर कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है, मैं कैंसिल करता हूं। किसने बोला कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल है, मैं कैंसिल करता हूं? हलवाई ने बोला। वो गलत कैंसिल कर रहे हैं या सही कैंसिल कर रहे हैं? क्या वो मुझसे डैमेजेस मांग सकता है? आवाज नहीं आई? जो भी उसके डैमेजेस बनते हैं मुझे उसको देने पड़ेंगे। सेक्शन कौन सा है? सेवेंटी फाइव। क्या इस पेज पे कुछ रह गया बच्चों या हो गया? आवाज नहीं आई। अगली क्लास कितने बजे से है? पंद्रह मिनट तो ले लूं अभी, ले लूं पंद्रह मिनट? कौन बोला नहीं यार, एक पेज कराने तो हो जाएगा एक पेज। यहां पे आके फाउंडेशन वाला कॉन्ट्रैक्ट सारा खत्म हो गया। अब जो तीन चैप्टर्स है वो वो वाले हैं जो इस बार नए ऐड हुए।
हाँ रवि फिर अगली क्लास लंबी कर दो यार, अब दो क्लासेस और चाहिए मुझे, थर्सडे और सैटरडे की, वो बारह से तीन, बेशक उसी कमरे में कर दो, मुझे ये कमरा नहीं चाहिए अगर नहीं है अवेलेबल तो। लेकिन तुम्हें प्रॉब्लम या तुम तीन क्लासेस चाहते हो, तीन चैप्टर तीन क्लासेस, तुम ऐसा चाह रहे हो तीन चैप्टर तीन क्लासेस? आवाज नहीं आई? तो वन टू थ्री रहने दे, ट्यूसडे थर्सडे और सॉरी थर्सडे सैटरडे और नेक्स्ट नहीं मंडे एमडब्ल्यूएफ नहीं, ट्यूसडे के बाद अब कब है थर्सडे, और उसके बाद टीटीएस ले सकता हूँ बेटा, एमडब्ल्यूएफ में नहीं है। संडे तुम्हारा टेस्ट होता है, ये संडे टेस्ट है अनाउंस्ड है, तो संडे को नहीं होगी। मैं पता नहीं क्यों चाह रहा था कि यार इस वीक खत्म कर दो ताकि नेक्स्ट वीक अगर जरूरत, यार देखो तुमने नेक्स्ट वीक के लिए बोला सर सोगा खत्म हो गया, फिर तुम कह रहे हो, मैंने बोला मैं यार क्वेश्चन की क्लास लगाना चाहता हूँ, एक दो क्लास जिसमें मैं क्वेश्चन खूब कराऊं, क्लासेस तो बहुत सारी चाहिए फिर मुझको, ये खत्म ही नहीं होगा तो मैं अगले स्टेप्स पे कहाँ मूव करूंगा। आज क्लास नंबर अभी कौन सी है, चौथी पांचवी है, फोर्थ है, ये फोर के बाद अभी तीन और मांग रहे हैं। हाँ जी तीन या दो, ट्वेल्व टू थ्री कर दें दो दिन, तीसरी की जरूरत पड़ी तो मान ले लेंगे तीसरी, हम दो लेके चलते हैं पहले एडवांस। हाँ तो नेक्स्ट क्लास कितने बजे? Twelve o'clock. Now this will be on Thursday twelve o'clock and Saturday twelve o'clock. Clear? ज्यादा दिक्कत? हाँ जी मेरा डाउट, दो दिन अभी मैनेज कर लो, नेक्स्ट वीक से फिर कुछ और प्लान करेंगे। क्लियर? आज मैं और नहीं कराता जैसे आप मना कर रहे हो, गंदे बच्चे हो, ये भी नहीं कह रहे सर अब लेके आए हो घर से बना के थोड़ा सा करा जाओ यार, हम आपका दिल रख लेते हैं, ऐसे भी नहीं बोलते। चलो कोई बात नहीं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तो आगे बात करेंगे। Bye to all, have a nice day.